नमस्कार दोस्तों, मैं समीर सर आप सबके सामने एक नई वीडियो के साथ में हाजिर हूँ। तो काफ़ी लंबे इंतजार के बाद हम लाइव आ पाए हैं। चलिए सभी को नमस्कार। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा जो है शेयर करें और जितने भी अपने मित्र हैं उन सभी को बता दीजिए कि क्लास जो है लाइव हो चुकी है। साजिद, नितिन, चलिए सभी को नमस्कार। क्लास कर रहे हैं start. S K Babla, very good evening. Bawla, चलिए तो सभी आ गए हैं लाइव, ठीक है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते रहें, हर एक फेसबुक, व्हाट्सएप जो भी ग्रुप है आप लोगों के सोशल मीडिया, ठीक है, सभी प्लेटफॉर्म के ऊपर वीडियो को शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो हैं हमारे साथ में जुड़ सकें और क्लास का जो है पूरा फायदा ले पाएँ। चले तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं पाचन तंत्र, ठीक है। आज सॉरी आज हम करेंगे रक्त परिसंचरण तंत्र। रक्त परिसंचरण, रक्त परिसंचरण तंत्र, रक्त परिसंचरण तंत्र, ठीक है, इसके ऊपर क्वेश्चन करने वाले हैं। तो आ जाइए फटाफट से, अभी संख्या कुछ कम है, फटाफट से शेयर कीजिए ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग जो हैं आ सकें। Very good evening. चलो तो स्टार्ट करते हैं क्लास को, है ना। क्वेश्चन आप सभी के सामने आ रहा है। पहला पहला क्वेश्चन है हमारा, देखिए तो पहला क्वेश्चन यहां पर दिया गया है कि मनुष्य के हृदय में कितने कक्ष होते हैं। मनुष्य के हृदय में कितने कक्ष पाए जाते हैं, ठीक है। पहला ऑप्शन दे रखा है दो, तीन, चार या इनमें से कोई नहीं। मनुष्य के हृदय में कितने कक्ष होते हैं? Very good evening. देखिए अब सबका हो गया है गुड इवनिंग, राम राम सभी को। चलिए फोकस कीजिए क्वेश्चनों के ऊपर अब। तो मनुष्य के हृदय में कितने कक्ष पाए जाते हैं?
मनुष्य के हृदय में कितने कक्ष पाए जाते हैं, चैम्बर कितने होते हैं? तो मनुष्य के हृदय में जो कक्ष या चैम्बर होते हैं, ठीक है, उनकी संख्या कितनी होती है? चार, जिनमें दो क्या होते हैं? आलिंद, दो क्या होते हैं? आलिंद, और दो क्या होते हैं? निलय। दो आलिंद और दो निलय, ठीक है। तो कुल मिलाकर के कितने चैम्बर होते हैं, कक्ष कितने होते हैं? तो चार कक्ष होते हैं, ठीक है, जिनमें दो आलिंद होते हैं और दो क्या होते हैं? निलय होते हैं, ठीक है। चलिए बात करें आगे। देखिए यहां पर मैं बता दूं आप लोगों को कि पिछला जो पेपर था राजस्थान पुलिस का, पिछले साल का, पिछली बार का 2018 में जो हुआ था राजस्थान पुलिस, उसके अंदर ये क्वेश्चन था कि दो कक्षीय हृदय, दो कक्षीय हृदय किसके अंदर पाया जाता है? दो कक्षीय हृदय किसके अंदर पाया जाता है? तो ध्यान रखना कि दो कक्षीय हृदय जो है वो मत्स्य संघ, ठीक है, कौन सा संघ? मत्स्य संघ, मतलब कि मछली वाला जो संघ है उसके अंदर, ठीक है, दो कक्षीय हृदय पाया जाता है जिसमें एक आलिंद और एक निलय होता है, ठीक है। ये क्वेश्चन आया था पिछले राजस्थान पुलिस में 2018 वाली भर्ती में, ठीक। अब यदि हम बात करें आगे, एक तो होता है हमारे पास में मत्स्य संघ जिसमें कितने कक्ष होते हैं? दो कक्ष। इसके बाद यदि हम बात करें दूसरा जो संघ होता है, दूसरा होता है हमारे पास में एम्फीबिया, ठीक है, एम्फीबिया। एम्फीबिया का मतलब वे जंतु जो पानी में भी रहते हैं और स्थल पर भी पाए जाते हैं। पानी में भी रहते हैं और कहां पे रहते हैं? स्थल पर भी रहते हैं, ठीक है। दोनों जगह पर जो जीव जंतु पाए जाते हैं एम्फीबिया वर्ग कहलाता है। और एम्फीबिया वर्ग के जंतुओं के अंदर जो हृदय होता है वो कितने कक्षीय होता है ये हमें बताना है, ठीक है। एम्फीबिया वर्ग के जंतुओं में जो हृदय होता है वो कितने कक्षीय होता है एम्फीबिया वर्ग में, फटाफट से बताना है, ठीक है। तो एम्फीबिया वर्ग की यदि हम बात करें तो एम्फीबिया वर्ग में कितने कक्षीय होता है? तीन कक्षीय, ठीक है। एम्फीबिया वर्ग में कितना कक्षीय होता है? तीन कक्षीय। इसके बाद यदि मैं बात करूं एम्फीबिया वर्ग के अलावा नेक्स्ट जो वर्ग है हमारे पास में, ठीक है, नेक्स्ट तीसरा वर्ग जो है हमारे पास में वो होता है हमारे पास में सरीसर्प। सरीसर्प, सरीसृप को हम कहते हैं रेप्टिलिया, मतलब वे जंतु जो रिपट कर चलते हैं या रेंग कर चलते हैं रेप्टिलिया कहलाते हैं, ठीक है। तो रेप्टिलिया वाले जो जंतु होते हैं उनके अंदर, ठीक है, हृदय जो है वो कितने कक्षीय होता है? तो रेप्टिलिया या सरीसृप का जो हृदय होता है वो साढ़े तीन कक्षीय होता है, ठीक है। कितने कक्षीय होता है? साढ़े तीन कक्षीय होता है। और इसी के अंदर अपवाद है, ठीक है, इसका एक अपवाद है, वो ध्यान रखना है हम लोगों को, मगरमच्छ, ठीक है, मगरमच्छ होता है। और एक होता है हमारे पास क्या, घड़ियाल, ठीक है, मगरमच्छ और जो घड़ियाल है, ठीक है, उसका हृदय जो होता है वो चार कक्षीय होता है। कितने कक्षीय होता है? चार कक्षीय, ठीक है, दो आलिंद और दो निलय पाए जाते हैं उसके अंदर, ठीक है। इसके अलावा यदि मैं बात करूं कि जो पक्षी वर्ग है, ठीक है, नेक्स्ट चौथे नंबर का पक्षी वर्ग और पांचवें नंबर का होता है क्या, स्तनधारी, स्तनधारी, ठीक है। तो हम किस में आते हैं? स्तनधारी में। पक्षी और स्तनधारी दोनों का ही हृदय जो है वो चार कक्षीय होता है। कितने कक्षीय होता है? चार कक्षीय, ठीक है। तो इन चीजों को ध्यान में रखना है। यहां से क्वेश्चन राजस्थान पुलिस में पिछली बार पूछा गया था, इसलिए हमने यहाँ सारे के सारे जो है वो कवर कर दिए हैं, ठीक है। वीडियो को देखिए, ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए। अभी पचास बच्चे भी नहीं आए हैं, ठीक है, कम से कम सौ बच्चे हों तब तो मजा आता है देखिए क्लास लेने का। हम आप ही लोगों के लिए स्पेशल चल करके यहाँ पर आए हैं, सात महीने बाद हम लोग रूबरू हो रहे हैं आप लोगों के साथ में, ठीक है। तो कम से कम जो है सौ बच्चे तो कम से कम क्लास में होने चाहिए, तो सौ बच्चे कम से कम करिए, ठीक है। उसके बाद देखते हैं सौ से ऊपर भी करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। हाँ, तो यहाँ पर क्लियर हुआ हमें कि चार पांच जो वर्ग है, पहला हमारे पास में है कौन सा, एम मत्स्य वर्ग। मत्स्य वर्ग में मछलियां आती हैं, दो कक्षीय हृदय होता है। एम्फीबिया वर्ग, ठीक है, उभयचर वर्ग तीन कक्षीय होता है। सरीसृप जो रेंगकर चलते हैं साढ़े तीन कक्षीय होता है, लेकिन इसका अपवाद है मगरमच्छ, घड़ियाल चार कक्षीय होता है इनमें। पक्षी और स्तनधारी जो होते हैं उनमें कितना कक्षीय होता है, चार कक्षीय। यदि हमसे पूछ लिया जाए कि बताइए, ठीक है, मुर्गा जो है, ठीक है, मुर्गा, मुर्गे में कितने कक्षीय हृदय पाया जाता है, तो जो मुर्गा होता है सिंपल हम लोग जानते हैं कि ये पक्षी के अंदर आएगा, ठीक है, और पक्षी के अंदर आएगा तो इसमें चार कक्षीय होगा। ऐसे ही यदि हमसे पूछ लिया जाए कि ओस्ट्रिच या शुतुरमुर्ग में क्या होगा, ठीक है, तो कितना होगा, तो ओस्ट्रिच या शुतुरमुर्ग के अंदर भी कितना होगा, चार कक्षीय। कोई भी पक्षी हो तो उसमें कितना कक्षीय होगा, चार कक्षीय, ठीक है, क्लियर। देखिए क्लास तो लेट हो गई थी क्योंकि एक और क्लास जो है वो चल रही थी, ठीक है, बोर्ड फ्री नहीं था, इस वजह से हम लोग थोड़ा सा लेट हो गए थे, कोई बात नहीं है, ठीक है। अब हम कंटिन्यू रहेंगे, इस टॉपिक को कंप्लीट करेंगे, ठीक है, आज। हाँ चलिए आगे बात करें। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास में है कि हृदय के ऊपर का आवरण को क्या कहते हैं, ठीक है? पेरिकोर्डियम, पेरीओस्टियम, प्लूरल झिल्ली या फिर मेननजेज, ठीक है? हम लोगों को बताना है कि हृदय के ऊपर का जो आवरण है, हृदय को यदि हम देखें, ठीक है, तो ये हमारा हृदय हम लोगों ने खूब बनाया है, ठीक है। हृदय के ऊपर का जो आवरण है वो कौन सा होता है? तो हृदय के ऊपर के आवरण में चार लेयर पाई जाती है, ठीक है। कितनी लेयर होती है? चार स्तरीय यहां पर एक आवरण हम लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। कितने स्तरीय मिलेगा? चार स्तरीय, ठीक है, इस प्रकार से। तो चार स्तरीय एक आवरण हम लोगों को देखने को मिलता है। इस चार स्तरीय आवरण को हम किस नाम से जानते हैं ये हमें बताना है, ठीक है। देखिए हम लोगों ने बात की थी हृदय, हृदय को हम क्या कहते हैं? कॉर्डियो। क्या कहते हैं? कॉर्डियो। और हृदय का अध्ययन कहलाता है कॉर्डियोलॉजी। हृदय को कहा जाता है कॉर्डियो, ठीक है। और चारों ओर का जो आवरण होता है उसको बोला जाता है पेरी। क्या बोला जाता है? पेरी। तो सिंपल यहां से हम आंसर का पता लगा सकते हैं कि आंसर क्या होगा। तो इसका आंसर क्या होगा भाई? हृदय के ऊपर का आवरण मतलब पेरिकॉर्डियो या पेरिकॉर्डियम, ठीक है। तो हृदय के ऊपर का जो आवरण है वो क्या होता है? पेरिकॉर्डियम होता है, ठीक है। हृदय का ऊपर का आवरण क्या होता है? पेरिकॉर्डियम होता है, ठीक है। अब देखो ऑस्टियो का मतलब होता है क्या? अस्थियां। क्या होता है? अस्थियां। और अस्थियों के ऊपर का आवरण क्या कहलाता है? पेरीओस्टियम। क्या कहलाता है? पेरीओस्टियम। प्लूरल झिल्ली जो है वो हम लोगों ने पढ़ी थी, किसमें पाया जाता है? फेफड़ों का आवरण, ठीक है। फेफड़ों का जो आवरण है वो कहलाता है प्लूरल झिल्ली, ठीक है। फटाफट से वीडियो को शेयर करते रहें, ठीक है। यदि वीडियो पसंद आती है तो लाइक जरूर करें, ठीक है, क्योंकि देखने वालों की संख्या ज्यादा है और लाइक की संख्या कम होती है, ठीक है। मेननजेज जो है वो किसका आवरण है? मेननजेज। मेननजेज की यदि हम बात करें तो मेननजेज मस्तिष्क का आवरण होता है। किसका आवरण होता है? मस्तिष्क का आवरण, ठीक है। तो मस्तिष्क के आवरण को क्या बोला जाता है? मेननजेज बोला जाता है। और यदि यदि क्या हो, ये मेननजेज संक्रमित हो जाए तो व्यक्ति को एक रोग हो जाता है मेननजाइटिस, मेननजाइटिस, ठीक है। मेननजाइटिस रोग का संबंध किससे है? ये बहुत बार पूछा गया है, मेननजाइटिस रोग का संबंध क्या है, ठीक है, किससे है? तो मेननजाइटिस रोग का संबंध किससे होता है? तो इसका संबंध होता है मस्तिष्क से। मस्तिष्क के ऊपर के आवरण या झिल्ली का संक्रमित हो जाना मेननजाइटिस कहलाता है, ठीक है। यहां तक क्लियर हुआ? चलिए आगे बात करें, ठीक है। देखिए टॉपिक क्लियर होता जाता है, क्वेश्चन क्लियर होता जाता है, तो एक बार थंबनेल जो है वो जरूर दे दिया करो, ठीक है। कमेंट्स आने जो है वो एकदम से रुक जाते हैं, तो एक बार थंबनेल जो है जरूर बता दिया करो कि हाँ समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा, ताकि जो है हम लोगों को आगे ये क्लियर है कि हाँ भाई जो पढ़ा रहे हैं वो आप लोगों के कुछ समझ आ रहा है, आप लोगों का कुछ फायदा हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है स्तनियों, स्तनधारियों में हृदय के दाएं आलिंद में रुधिर कहां से आता है? ठीक है, स्तनियों के हृदय में, स्तनियों के हृदय में, ठीक है, हृदय के दाएं आलिंद में जो रुधिर है वो कहां से आता है? ठीक है, तो यहां पर हम हृदय को देख लेते हैं। हृदय का हम लोगों ने अभी डायग्राम भी बनाया था, हम वही डायग्राम बनाएंगे, ठीक है, जिससे आप लोग अच्छी तरीके से, ठीक है, वाकिफ हो। ये डायग्राम आप लोग अच्छी तरीके से जानते हो, खूब बनाया है आप लोगों ने, ठीक। तो जो हृदय है वो इस प्रकार का ही होता है, ठीक है, हम लोगों ने पढ़ा भी है, खूब देखा भी है, ठीक है। तो इस हृदय के अंदर बीचों बीच ये एक मध्य पट्टी मिलेगी, ठीक है। इसके अंदर यदि हम देखें तो इसमें दो भाग हम लोगों को मिलेंगे, एक इस साइड में इस प्रकार से और एक इस साइड में इस प्रकार से, ठीक है। यहां पर जो है, यहां पर वाल मिलेगा, एक वाल इधर मिलेगा, ठीक है। अब यहां पर जो है हम लोगों के पास में चार चैम्बर हो गए हैं। चार क्या है? चैम्बर। एक चैम्बर हम लोगों को ये दिख रहा है, एक चैम्बर ये दिख रहा है, ठीक है। एक चैम्बर यहां पर नजर आ रहा है, एक चैम्बर यहां पर नजर आ रहा है, ठीक है। तो टोटल चैम्बर कितने नजर आ रहे हैं हम लोगों को? चार चैम्बर यहां पर दिख रहे हैं, ठीक है। अब देखिए जो चार चैम्बर है उसमें ऊपर वाले चैम्बर कहलाते हैं आलिंद। क्या कहलाते हैं? आलिंद, ठीक है। दोनों के दोनों क्या कहलाएंगे? आलिंद, ठीक है। और नीचे वाले जो हैं वो क्या कहलाते हैं? वो कहलाते हैं निलय, ठीक है, आलिंद और क्या निलय। क्लियर हुआ यहाँ पर? ठीक है, तो हमारे पास में दो आलिंद है और दो क्या है, निलय हैं। देखिए अभी भी पचास नहीं हुए हैं, कम से कम पचास तो कर दीजिए इनको, है ना। फटाफट से जो है पहले पचास करिए, फिर जो है अपन आगे इनको सौ भी कराएंगे, ठीक है। सौ कम से कम होने चाहिए बच्चे, तो कम से कम इसको शेयर करिए फटाफट फटाफट से, ठीक है। अपने मित्रों को बता दीजिए करिए कि भाई क्लास आने वाली है, ठीक है, तो ज्यादा से ज्यादा लोग यहाँ रहेंगे, ज्यादा से ज्यादा लोगों को फायदा पहुंचेगा। अब ये जो हृदय है, ये हृदय मान लीजिए मेरा हृदय है और ये इस साइड में है और ये हृदय इसी प्रकार से आप लोगों को दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब यहाँ जो हृदय है इसका ये वाला जो साइड है, ये वाला जो साइड है, ठीक है, तो ये वाला साइड क्या होगा, दायां, और ये वाला साइड क्या होगा, बायां, ठीक है। तो हम यहां पर कहेंगे कि ये जो है ये क्या है, बायां, ठीक है, ये क्या है, तो ये है हमारे पास में बायां, क्या है हमारे पास में बायां आलिंद, और ये क्या है, ये है क्या, बायां निलय, ठीक है। यदि मैं करूं बात इधर तो ये क्या है, तो ये है दायां निलय, और ये हो गया हमारे पास क्या, दायां, ठीक है, आलिंद। तो इस प्रकार से हमारे पास में आलिंद और निलय इस प्रकार से पाए जाते हैं, ठीक है, क्लियर हुआ, ठीक। अब बात करें यहां पर कि जो रुधिर है वो किधर किधर से आता है। यहां पर रुधिर जो है वो दो नलियों द्वारा से आता है, ठीक है, दो नलिकाओं के द्वारा आता है रुधिर हृदय के अंदर, ठीक है। ये कौन सा भाग है, दायां आलिंद। यहां पर जो रुधिर आता है वो आता है महा महासिरा के द्वारा। किसके द्वारा आता है, महासिरा के द्वारा आता है, ठीक है। यहां पर जो रुधिर आएगा वो महासिरा के द्वारा। अब दो महासिरा हमारे पास में है जो रुधिर यहां पर लेकर आ रही है, ठीक है। तो हम एक को कहते हैं क्या, पश्चिम महासिरा, और दूसरी को कहते हैं क्या, अग्र महासिरा, ठीक है। एक को कहते हैं हम क्या, पश्चिम महासिरा, दूसरी को कहते हैं क्या, अग्र महासिरा, ठीक है। तो ध्यान रखना है, एक है हमारे पास में अग्र महासिरा, एक है हमारे पास में पश्चिम महासिरा, दो यहां पर है, ठीक है। और दोनों ही रुधिर लेकर के आएगी कहां पर, दाएं आलिंद में। अब यहां पर जो रुधिर आया वो आता है CO2 युक्त, कैसा आता है, CO2 युक्त, क्योंकि शरीर से कैसा आएगा, CO2 युक्त अशुद्ध रुधिर, ठीक है।
अब बात करें आगे, ये जो रुधिर है ये यहां से यहां पर आ जाएगा, ठीक है। इधर जो है तीन वलन वाला कपाट मिलेगा और इसको हम कहते हैं त्रिवलनी कपाट, ठीक है। ये जो वाल मिलेगा इसको हमने क्या नाम दिया है, त्रिवलनी वाल, ठीक है। यहां पर जो वाल है इसमें दो ही वलन मिलेंगे तो इसको कहेंगे हम द्विवलनी वाल, ठीक है। तो त्रिवलनी वाल किस किस के मध्य है, दायां आलिंद, ठीक है, और दायां निलय। रुधिर यहां पर आएगा CO2 युक्त और यहां से रुधिर बाहर निकलेगा, और जब रुधिर यहां से बाहर निकलेगा तो वो जाएगा कहां, ये जाता है महाधमनी, ये, ये जो है रुधिर बाहर निकलेगा क्योंकि CO2 युक्त रुधिर है, अशुद्ध रुधिर है, तो ये शुद्ध होने के लिए फेफड़े के पास जाएगा और ये जाएगा किसके द्वारा, फुफ्फुसीय, ठीक है, फुफ्फुसीय धमनी के द्वारा, ठीक है, फुफ्फुसीय धमनी के द्वारा बाहर निकल करके फेफड़ों में जाएगा। इसी को हम कहते हैं पुल्मोनेरी धमनी, ठीक है, इसी को क्या कहते हैं, पुल्मोनेरी धमनी। रुधिर फेफड़ों के अंदर कूपिका कोशिकाएं होती हैं। फेफड़ों के अंदर क्या होती है, कूपिका कोशिका। आज हम लोगों ने बात कर ली थी सुबह, कूपिका कोशिका को एल्वियोली कहा जाता है। क्या कहा जाता है, एल्वियोली, ठीक है। तो एल्वियोली जो है वो क्या करेगी, रुधिर में जो CO2 यहां पर आया था, ठीक है, CO2 युक्त रुधिर था, CO2 को ये एल्वियोली अपने पास रखेगी और O2 mix करके वापस भेजेगी। तो यहां पर जो रुधिर आएगा वो रुधिर प्रवेश करेगा कौन से में, ठीक है, बाएं आलिंद में। ये जो रुधिर आया ये कैसा था, O2 युक्त शुद्ध रुधिर, ठीक है, O2 युक्त शुद्ध रुधिर कहां प्रवेश कर रहा है ये, ठीक है, बाएं आलिंद में। ये कह रहा है यहां पर क्या, दाएं आलिंद में। तो दाएं आलिंद में जो रुधिर है वो कहां से आया है, तो ये आया है कहां से, शरीर से, ठीक है। दाएं आलिंद में रुधिर कहां से आता है, तो ये आता है शरीर से, ठीक है। दाएं आलिंद में रुधिर कहां से आता है, शरीर से आता है। लेके कौन आता है, पश्चिम महाशिरा और अग्र महाशिरा यहां पर रुधिर को लेकर आती है, ठीक है। यहां रुधिर आया, O2 युक्त आया, ये यहां पर आएगा और यहां से ये बाहर निकलेगा, ठीक है, और बाहर निकल करके ये महाधमनी के द्वारा, महाधमनी के द्वारा पूरे शरीर में चला जाएगा। कहां चला जाएगा, पूरे शरीर में चला जाएगा, ठीक है। क्लियर? देखिए क्लियर हो गया हो, समझ में आया हो कुछ तो यहां पर एक बार जरूर है ना लाइक कर दें।
ठीक, तो हम लोगों ने बात की कि हृदय में चार चैम्बर थे, ठीक है, दायां आलिंद दायां निलय, ठीक है, बायां आलिंद बायां निलय, शरीर से रुधिर आएगा, पश्च और अग्र महाशिरा यहां पर लेकर के आएगी। पश्च और अग्र महाशिरा को प्री केवल और पोस्ट केवल कहा जाता है, ठीक है, प्री केवल कहा जाता है किसको? अग्र महाशिरा को, और पोस्ट केवल कहा जाता है किसको? पश्च महाशिरा को, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर हुआ वो क्या हो गया? बे, ठीक है। तो यहां पर आंसर क्या हो गया? बे यहां पर आंसर होगा कि दाएं आलिंद के अंदर जो रुधिर है वो कौन लेकर के आया, कहां से लेकर के आया, लेके कौन आया, प्री केवल पोस्ट केवल, लाया कहां से है, तो ये शरीर से लेकर के आता है, ठीक है, क्लियर। आगे बढ़ते हैं यहां से, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर जाएं तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है हमारा वो यहां पर है कि स्तनधारियों का हृदय, ठीक है, स्पंदन किसके द्वारा नियंत्रित होता है? हृदय का धड़कना, ठीक है, हृदय का धड़कना, ठीक, बात कर रहे हैं धड़कन की, ठीक है, तो हमारी जो धड़कन है वो किसके द्वारा कंट्रोल होती है, ठीक है, हृदय की धड़कन किसके द्वारा कंट्रोल होती है, ठीक है, हृदय की धड़कन किसके द्वारा कंट्रोल होती है, फटाफट से बताना है, ठीक है। हृदय में गति प्रेरक के द्वारा, रुधिर में थायरोक्सिन हार्मोन के द्वारा, रुधिर में ऑक्सीजन की अधिक मात्रा के द्वारा, ठीक है, रुधिर में रुधिर का आयतन के द्वारा, ठीक है, रुधिर का आयतन इसको कंट्रोल करता है। कौन कंट्रोल करता है यहां पर? हृदय की गति को। हृदय की गति को कौन कंट्रोल करता है? हृदय की गति को कंट्रोल कौन करता है? तो ध्यान रखें, हृदय की गति को जो हमारे पास में, ठीक है, दायां आलिंद था, कौन सा आलिंद? दायां आलिंद, ठीक है, दाएं आलिंद के अंदर पाया जाता है एस ए नोड। क्या पाया जाता है? एस ए नोड पाया जाता है दाएं आलिंद के अंदर, ठीक है। और एस ए नोड को कहा जाता है क्या? गति प्रेरक। क्या कहा जाता है? गति प्रेरक, ठीक है, समझ लेना, गति प्रेरक कहा जाता है। ऐसे नोड को क्या कहते हैं? गति प्रेरक कहते हैं। गति जो होती है इसको एक्चुअल में हम लोग साइंस की भाषा में बोलते हैं पेस, और प्रेरक या बनाने वाला, प्रेरित करने वाला या बनाने वाला, तो बनाने वाले को कहा जाता है क्या? मेकर।
क्या कहा जाता है? मेकर। तो हृदय की गति को बनाना, कंट्रोल करना, ठीक है, तो ये काम करता कौन है? तो ऐसे नोड करता है। ऐसे नोड को शुद्ध हिंदी में कहते हैं गति प्रेरक, और साइंस की भाषा में कहा जाता है क्या? पेसमेकर। पाया कहां जाता है ये? ठीक है, तो दाएं आलिंद में ये पाया जाता है। ठीक है, पेसमेकर कहां पर पाया जाता है? तो दाएं आलिंद में पाया जाता है। राइट आंसर जो है इसका वो हमारे सामने है, हृदय में गति प्रेरक जो होता है हृदय स्पंदन की दर को कंट्रोल करता है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन। क्वेश्चन यहां पर दे रखा है, स्तनधारी के हृदय में मिट्रल कपाट किन दो किन दो के बीच में बीच के छिद्र पर स्थित होता है। ठीक है, मतलब मिट्रल जो कपाट है वो कहां पर पाया जाता है, ये कई बार पूछा गया क्वेश्चन है। मिट्रल कपाट, ठीक है, मिट्रल कपाट, कपाट का मतलब होता है वाल, ठीक है, कपाट का मतलब क्या होता है? वाल्व होता है। ठीक है, कपाट का मतलब होता है वाल। यहां पर पूछा गया है, देखो ऑप्शन दे रखा है कि दायां आलिंद, ठीक है, या दायां निलय। नेक्स्ट दे रखा है दायां बायां आलिंद बायां निलय। नेक्स्ट दे रखा है पल्मोनरी सिरा और बायां आलिंद। नेक्स्ट दे रखा है यहां पर, ठीक है, कैरोटिको सिस्टेमिक चाप व, ठीक है, दायां निलय। तो यहां पर जो है कपाट या वाल कौन सा वाला? मिट्रल। मिट्रल वाल की बात कर रहा है कि मिट्रल वाल जो है वो किन दो छिद्रों के बीच में स्थित होता है या किन किन के बीच में स्थित होता है। ठीक है, मिट्रल वाल। देखिए ध्यान रखना, <clears throat> जब भी एग्जामिनर इस टाइप के क्वेश्चन पूछे तो मिट्रल वाल या कपाट जो है वो कहा जाता है किसको? बाई कस्पिड, बाई कस्पिड वाल को। ठीक है, किसको कहा जाता है? बाई कस्पिड वाल। बाई कस्पिड वाल का मतलब होता है क्या? द्विवलनी, द्विवलनी वाल। ठीक है, और हम लोगों ने अभी बात की थी जब हम लोगों ने हृदय बनाया था, ठीक है, तो हृदय के अंदर हम लोगों ने बात की थी इस प्रकार से। इस साइड में यदि हम बात करें तो ये एरिया कौन सा था? दायां, और ये एरिया कौन सा था? बायां। ठीक है, तो बाईं ओर जो है, ठीक है, कौन सा होता है? बाइकस्पिड, और दाईं ओर जो है वो कौन सा होता है? ट्राइकस्पिड वाल। ठीक है, तो ध्यान रखना कि बाईं ओर कौन सा होता है, तो बाईं ओर होता है कौन सा? ठीक है, बाइकस्पिड वाल। बाइकस्पिड वाल को ही कहा जाता है क्या? मिट्रल वाल। तो बाईं ओर है, बाईं ओर क्या होगा? बायां आलिंद, ठीक है, बायां आलिंद और बायां निलय, ठीक है। तो यहाँ पर राइट आंसर हो गया हमारे सामने, देखिए राइट आंसर हो गया क्या, बायां आलिंद और बायां निलय, ठीक है। बायां आलिंद और बायां निलय जो है उसके बीच में क्या पाया जाता है, ठीक है, मिट्रल वाल्व पाया जाता है, ठीक है। क्लियर यहां तक? नेक्स्ट बढ़े आगे, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, रुधिर दाब हृदय स्पंदन की दर नियंत्रित किस हार्मोन के द्वारा होती है, ठीक है। रक्त दाब की बात करें या हृदय स्पंदन की दर जो है वो किस हार्मोन के द्वारा कंट्रोल होती है? पहला है थायरोक्सिन, दूसरा है एड्रेनालिन, तीसरा है गैस्ट्रिन, चौथा है सिक्रेटिन। तो रुधिर दाब या हृदय स्पंदन जो होता है वो किसके द्वारा कंट्रोल होता है? रुधिर दाब या हृदय स्पंदन जो है वो किसके द्वारा कंट्रोल होता है, ठीक है। रुधिर दाब या हृदय स्पंदन किसके द्वारा कंट्रोल होता है? रुधिर दाब या हृदय स्पंदन किसके द्वारा कंट्रोल होता है, ठीक है, फटाफट से बताएं, स्क्रीन पर फटाफट से बताएं। वेरी गुड, सभी का आ रहा है बी। देखिए राइट आंसर है यहां पर कि एड्रीनलिन हार्मोन, ठीक है, एड्रीनलिन हार्मोन जो है वो एड्रीनल ग्रंथि से निकलता है, ठीक है, एड्रीनल ग्लैंड, एड्रीनल ग्लैंड को कहा जाता है अधिवृक्क, अधिवृक्क ग्रंथि, ठीक है, और ये किडनी के ऊपर स्थित होती है। तो इससे हार्मोन आता है कौन सा, एड्रीनलिन, इसी को कहा जाता है करो या मरो हार्मोन, ठीक है, या आपातकालीन हार्मोन, आपातकालीन हार्मोन, ठीक है। तो जब हमारा आपातकाल मतलब कोई सिचुएशन ऐसी आती है, ठीक है, किसी प्रकार की, तो वहां पर प्रॉब्लम क्या होती है, हार्ट बीट बढ़ती है, घटती है, ठीक है, रुधिर दाब जो है वो घटता बढ़ता है, तो उसके लिए उत्तरदायी कौन है, एड्रीनलिन हार्मोन, ठीक है। क्लियर यहां पर। नेक्स्ट बात करें, नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन आप सभी के सामने है। क्वेश्चन यहां पर दे रखा है, देखिए कि कोरोनरी धमनी किस प्रकार का रुधिर बहता है, कोरोनरी धमनी के अंदर किस प्रकार का रुधिर बहता है, फटाफट से बताएं। स्क्रीन पूरी ना आ रही। कोरोनरी धमनी में किस प्रकार का रुधिर बहता है? पहला देखिए, वृक्क में अशुद्ध रुधिर, मस्तिष्क में शुद्ध रुधिर, हृदय को शुद्ध रुधिर, मस्तिष्क से अशुद्ध रुधिर लाती है, ठीक है। तो कोरोनरी धमनी जो है वो क्या करती है, कैसा रुधिर किधर सप्लाई करती है, ये हम लोगों को बताना है, ठीक है।
स्क्रीन पूरी नहीं आती। तो कोरोनरी किसकी बात कर रहे हैं हम? धमनी की बात कर रहे हैं, ठीक है। कोरोनरी धमनी जो होती है वो रुधिर की सप्लाई करती है किसको? तो ये हृदय को ही रुधिर की सप्लाई करती है, ठीक है। हृदय को, हृदय को रुधिर की सप्लाई करेगी। और कैसा रुधिर सप्लाई करती है ये? तो ये करती है कैसा? O2 युक्त, ठीक है, O2 युक्त रुधिर, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका कि हृदय को शुद्ध रुधिर की सप्लाई देती है कौन? कोरोनरी धमनी, ठीक है। तो कोरोनरी धमनी के द्वारा कैसा रुधिर किसको दिया जाता है? तो ये हृदय को रुधिर ले जाती है। और कैसा रुधिर ले जाती है? शुद्ध रुधिर, मतलब O2 युक्त जो रुधिर होता है वो यहां पर रुधिर दिया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट देखें, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है यहां पर, वो यहां पर दिया गया है कि पेसमेकर प्रभावित करता है, ठीक है। गति प्रेरक को कहा जाता है पेसमेकर। ये क्या प्रभावित करता है? पहला दे रखा है हृदय की पेशियों का संकुचन, दूसरा दे रखा है कि हृदय में रुधिर का प्रवाह, तीसरा दे रखा है हृदय स्पंदन की दर, और चौथा दे रखा है यहाँ पर, ठीक है, तंत्रिका आवेग को जन्म, ठीक है। तो पेसमेकर जो है वो किस चीज को प्रभावित करती है ये हम लोगों को बताना है कि पेसमेकर जो है, हाँ सभी को मालूम है, पेसमेकर जो होता है वो हृदय स्पंदन की दर को जो है वो क्या करता है? प्रभावित करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़े। यहां पर देखिए क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन कह रहा है कि गति प्रेरक या ऐसे नोड जो है वो कहां स्थित होता है। गति प्रेरक को हम लोगों ने नाम दिया था क्या? पेसमेकर, ठीक है। तो पेसमेकर कहां पर पाया जाता है फटाफट से बताना है, ठीक है। पेसमेकर जो है वो कहां पर पाया जाता है? पेसमेकर जो है वो कहां पर पाया जाता है? वीडियो को जो है शेयर करते रहें, ठीक है। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा जो है शेयर करते रहें, ठीक है।
चलिए, तो सभी का राइट आंसर है यहाँ पर, कहां पर पाया जाता है? हृदय में। और पर्टिकुलर हृदय की यदि बात करता तो भी हम बता देते कि पर्टिकुलर हृदय में कहां पर पाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है हमारा वो यहां पर है कि यूस्टेकियन कपाट कहां पर पाया जाता है, ठीक है। यूस्टेकियन कपाट जो है वो कहां पर पाया जाता है? पहला दे रखा है मध्यकर्ण व, ठीक है, फ्रिंकस के जोड़ों पर। नेक्स्ट दे रखा है मध्यकर्ण में। नेक्स्ट दे रखा है कि हृदय के दाएं निलय में। नेक्स्ट दे रखा है हृदय के हृदय के बाएं निलय में, हृदय के दाएं निलय में। यहां पर ऑप्शन में मिस्टेक है, ठीक है। यहां निलय के जगह क्या कर लोगे? आलिंद, ठीक है। निलय की जगह क्या कर लेना? आलिंद, ठीक है। दोनों ही यहाँ पर निलय निलय हो गए हैं, ठीक है। तो निलय की जगह क्या करना? आलिंद, ठीक। क्लियर यहाँ पर? तो यहाँ पर हमें दिखाया गया है कि यूस्टेकियन कपाट या वाल जो है वो कहां पर पाया जाता है, यूस्टेकियन वाल, ठीक। हम लोगों ने भी बात की थी कि हृदय के अंदर, ठीक है, हृदय जो हम लोगों ने बनाया था, इस हृदय के, ठीक है, इस वाले पार्ट में मतलब कि हमारे पास था क्या? दायां आलिंद। तो दाएं आलिंद के अंदर हमारे पास में दो सिराएं आ रही थी, ठीक है। एक थी हमारे पास में क्या, एक सिरा का नाम था हमारे पास में पश्चिम महासिरा, ठीक है, पश्चिम महासिरा, ठीक है। और जो दूसरी थी उसका नाम था क्या हमारे पास में? अग्र महासिरा। तो ये है पश्च और ये है क्या? अग्र महासिरा। तो पश्चिम महासिरा के मुहाने पर यहां पर एक वाल होता है जिसको हम लोग बोलते हैं, ठीक है, इस वाल को हम लोग बोलते हैं यूस्टेकियन वाल, यूस्टेकियन वाल, ठीक है, यूस्टेकियन वाल। और अग्र महासिरा के मुहाने पर यहां पर जो पाया जाता है उसको बोला जाता है थेबेसियन वाल, ठीक है। तो थेबेसियन वाल अग्र महासिरा के मुहाने पर पाया जाता है और पश्चिम महासिरा के आगे क्या पाया जाता है? यूस्टेकियन वाल। तो सिंपली हम लोगों को यहाँ पर जो ऑप्शन दे रखा है उसके अंदर लास्ट ऑप्शन जो हमने चेंज करवाया था, ठीक है, कि हृदय के दाएं आलिंद में, ठीक है, हृदय का कौन सा आलिंद है? दायां आलिंद, यहां पर मिलेगा क्या? यूस्टेकियन, और यहीं पर मिलेगा क्या? थेबेसियन। तो दो प्रकार के वाल यहीं पर हम लोगों को पाए जाते हैं, ठीक है, यूस्टेकियन भी और थेबेसियन भी, ठीक है, ये ध्यान रखने हैं। नेक्स्ट बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन के अंदर देखा रखा है कि स्फिग्मोमैनोमीटर से क्या मापा जाता है, ठीक है, रुधिर दाब, नब्ज या फिर हृदय की स्पंदन दर या इनमें से कोई नहीं। स्फिग्मोमैनोमीटर से क्या मापा जाता है? स्फिग्मोमैनोमीटर से क्या चीज मापी जाती है? स्फिग्मोमैनोमीटर के द्वारा किस चीज को मापा जाता है, फटाफट से बताएं, ठीक है। आपस में एक दूसरे के कमेंट्स के ऊपर ध्यान ना दें, ठीक है, ज्यादा अच्छा होगा, ठीक है। किसी को ब्लॉक किया हुआ है, किसी ने कुछ किया है, तो किसी को किसी प्रकार का कोई कमेंट्स करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। सीधा हमारा जो ध्यान है वो किसके ऊपर होना चाहिए, क्लास के अंदर, ठीक है। देखिए किसी को ब्लॉक किया गया है तो किसी न किसी रीजन से ही ब्लॉक किया गया होगा, ठीक है, और टेक्निकल टीम उनको जल्द ही क्या हुआ है बाहर निकाल देगी, ठीक है, कोई बात नहीं, ठीक है। हाँ, तो स्फिग्मोमैनोमीटर के द्वारा, ठीक है, हम क्या करते हैं, रक्त दाब, ठीक है, रक्त दाब मतलब क्या, बीपी। तो बीपी मापने का जो यंत्र होता है स्फिग्मोमैनोमीटर, जो हमारी बाजू के ऊपर लगा करके और फिर मापा जाता है क्या, रक्त दाब, ठीक है, स्फिग्मोमैनोमीटर के द्वारा मापा जाता है, ठीक है, ध्यान रहे। यहां पर यदि हम बात करें स्फिग्मोमैनोमीटर, ठीक है, बीपी मापता है और बीपी यहां से मापी जाती है बाजू के ऊपर लगा करके, ठीक है, और यहां पर जो हमारी धमनी होती है, ठीक है, क्या होती है यहाँ पर धमनी, वहां से रुधिर की जो रक्त दाब है उसको मापा जाता है, और यहाँ पर जो धमनी होती है उसको कहा जाता है क्या, ब्रेडियल, ब्रेडियल धमनी, ठीक है। कौन सी धमनी होती है, तो ब्रेडियल धमनी से, ठीक है, ब्रेडियल धमनी से रुधिर दाब मापा जाता है, ठीक है, रुधिर दाब ब्रेडियल धमनी से मापा जाता है। मान लो ये पूछ लेता है तो ये ध्यान में रखना है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, क्वेश्चन बड़ा ही सिंपल सा है, सब लोग जानते हैं, बहुत बार पेपर में पूछा भी जाता है। विलियम्स हार्वे किसकी खोज से संबंधित है, ठीक है, रक्त का स्कंदन, रक्त परिसंचरण तंत्र, ठीक है, पाचन की क्रिया या श्वसन की क्रिया। विलियम्स हार्वे का संबंध किससे है? विलियम्स हार्वे का जो संबंध है वो किससे है, ये हम लोगों को बताना है, ठीक है। विलियम्स हार्वे का संबंध किससे है, फटाफट से बताना है। वेरी गुड, नितिन का आ गया, काजल, लोकेश प्रजापत, ठीक है, सावित्री मीणा, वीरू, अनोखी, भागचंद, वेरी गुड, सभी के आ गए हैं। अजय मीणा, सलेंदर, ठीक है, नवल, कालूराम, हरिशंकर, हेमंत, रिंकू, अरुण, ठीक है। तो इनका जो संबंध है वो किससे है? रक्त परिसंचरण, रुधिर परिसंचरण, ठीक है। यदि पूछ लिया जाए कि रक्त परिसंचरण तंत्र का अध्ययन करना क्या कहलाता है, रक्त परिसंचरण तंत्र का अध्ययन क्या कहलाता है, ठीक है, तो इसको हम क्या कहेंगे? तो रक्त परिसंचरण तंत्र का जो अध्ययन होता है वो कहलाता है क्या? एंजियोलॉजी। एंजियोलॉजी ध्यान रखना है, ठीक है। रक्त परिसंचरण तंत्र का अध्ययन क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है एंजियोलॉजी। और पूछ लिया जाए कि एंजियोलॉजी का जनक कौन है, एंजियोलॉजी का जनक कौन है, तो कौन है? विलियम हार्वे, ठीक है। एंजियोलॉजी का जनक कौन है? तो वो है कौन है? विलियम हार्वे, ठीक है। राजेश कुमार, राजेश कुमार कह रहे हैं हिमेटो, ठीक है, हिमेटोलॉजी, हिमेटोलॉजी, देखो हिमेटो या हिमो, ठीक है, का मतलब होता है क्या? रक्त। तो रक्त का अध्ययन, रक्त का अध्ययन क्या कहलाता है? हिमेटोलॉजी, ठीक है। यदि पूछ लिया जाए हृदय का अध्ययन तो क्या कहोगे? कार्डियोलॉजी, ठीक है, कार्डियोलॉजी, ध्यान रखना है इन चीजों को, ठीक है। कार्डियोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? हृदय का, ठीक है, कोई बात नहीं, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, यहां क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, देखिए ये क्वेश्चन है हमारे पास में, इसकी हमने बात कर ली थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास में, देखिए क्वेश्चन है कि हृदय में, हृदय में बाईं ओर पहुंचने के लिए रुधिर कहां से आता है, ठीक है। जो हृदय था हमारा उसके बाएं भाग में रुधिर आता कहां से है, ठीक है। बाएं भाग में पहुंचने के लिए रुधिर जो है वो कहां से आता है, ठीक है। यहां पर दे रखा है साइनस, ठीक है, विनोसस, नेक्स्ट दे रखा है वृक्क से, यकृत से या फेफड़ों से। तो ये जो रुधिर था वो कहां से आ रहा था, ठीक है, इस वाले भाग में, ठीक है, ये कौन सा है, बायां आलिंद, ठीक है। तो बाएं आलिंद के अंदर जो रुधिर है वो कहां से आ रहा था, बाएं आलिंद के अंदर, ठीक है, रुधिर जो था वो कहां से आ रहा था ये हम लोगों को बताना था। तो बाएं आलिंद के अंदर जो रुधिर था वो कहां से आया, फेफड़ों से, ठीक है, कहां से आया, फेफड़े से, ठीक है। और फेफड़ों से जो लेकर के आता है उसको कहा जाता है क्या, फुफ्फुसीय, फुफ्फुसीय सिरा, ठीक है, या पल्मोनरी सिरा। और ये एकमात्र ऐसी सिरा है जिसमें O2 युक्त शुद्ध रुधिर बहता है, ठीक है, फेफड़ों से आता है यहां पर, ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन दे रखा है कि हृदय पेशियों की विशेषता होती है, हृदय पेशियों की विशेषता जो है वो क्या होती है, तीव्र संकुचन व थकावट, तीव्र संकुचन बिना थकावट, मंद संकुचन व थकावट, मंद संकुचन बिना थकावट, ठीक है। बताइए फटाफट से कि हृदय पेशियों की क्या विशेषता होती है, हृदय पेशियों की विशेषता क्या होती है, हृदय पेशियों की विशेषता क्या होती है, फटाफट से बताना है। हृदय पेशियों की क्या विशेषता होती है, तो सभी को मालूम है कि हृदय पेशियों में तीव्र संकुचन होता है बिना थकावट के, ठीक है। तो हृदयों में, हृदय की पेशियों के अंदर जो संकुचन होता है वो तीव्र होता है और थकावट इसमें बिल्कुल नहीं होती। तो बीस का क्या था राइट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, क्वेश्चन यहां पर है, पल्मोनरी सिरा की विशेषता, ठीक है, पल्मोनरी सिरा मतलब अभी हम लोगों ने पढ़ा था कि फुफ फुसिए फुफ फुसिए सिरा जो होती है उसकी क्या विशेषता है? तो फुफ्फुसीय सिरा जो होती है वो फेफड़ों से रुधिर लेके आती है। कैसा रुधिर लाती है? ओटू युक्त। यहां पर देखिए ऑप्शन में दे रखा है अशुद्ध रुधिर, काट देंगे काट देंगे, शुद्ध पे ध्यान रखना है। हृदय शुद्ध रुधिर को हृदय फेफड़ों में ले जाती है, हृदय से फेफड़ों में ले जाती है, ठीक है, ये नहीं होगा, ठीक है, ये क्या करती है? फेफड़ों से हृदय में लाती है, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? से। हम्म, सभी का राइट आंसर है। बहुत अच्छी तैयारी है, उम्मीद है कि इस बार हम लोग कहीं ना कहीं जॉब ले लें, ठीक है। तैयारी को इसी प्रकार से बनाए रखें, ठीक है, जोश जो है वो हमारा इसी प्रकार से रहे, ठीक है। आलतू फालतू के कमेंट्स के ऊपर ध्यान ना दे करके डायरेक्ट हम सीधा क्वेश्चन आंसर के ऊपर ध्यान दे, ज्यादा अच्छा रहता है, ठीक है। वेरी गुड, सभी का राइट आंसर है, ठीक है। नितिन सबसे एक्टिव कैंडिडेट दिखता है सुबह से शाम तक के में, वेरी गुड, लगभग सभी जो है अच्छी है तैयारी। हम्म, क्लियर। नेक्स्ट बात करें, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। क्वेश्चन यहां पर दे रखा है कि हृदय स्पंदन की दर किसके द्वारा नियंत्रित होती है। फिर से क्वेश्चन घूम करके आ गया है, ठीक है, लेकिन यहां पर क्वेश्चन तो वही है, हृदय स्पंदन की दर। अब यहां पर हम लोगों ने रटा यदि शुरू से, तो हम लोगों ने एक आंसर यहां पर देखा था पेस मेकर, ठीक है, पेस मेकर ये हृदय स्पंदन की दर को कंट्रोल करता है। एक हमने देखा यहां पर एड्री एड्रीनलिन हार्मोन, ये भी हृदय स्पंदन की दर को कंट्रोल करता है, ठीक है। लेकिन अब यहां पर ये दोनों ही ऑप्शन में नहीं है, ठीक है, दोनों ही क्या है, ऑप्शन में नहीं है, ठीक है, दोनों ही यहां पर ऑप्शन में नहीं है। तो यहां पर क्या आएगा, यहां पर दे रखा है ऑटोनॉमिक तंत्रिका तंत्र, नेक्स्ट दे रखा है वेगस तंत्रिका तंत्र, नेक्स्ट दे रखा है क्या, ठीक है, ग्लाइसोफेरेंजियल, नेक्स्ट दे रखा है यहां पर क्या, इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो हृदय स्पंदन की दर जो है वो किसके द्वारा कंट्रोल होती है? जैसे ही मैंने, है ना, आप लोगों के सामने ये ऑप्शन रखे दो कि इन दोनों को हम लोग पढ़ चुके हैं, ये कंट्रोल करते हैं, तो तुरंत आंसर आना स्टार्ट हो गया है बच्चों का, क्या, इनमें से कोई नहीं। देखिए हृदय स्पंदन जो है वो यहां पर वेगस तंत्रिका के द्वारा कंट्रोल होती है, ठीक है, वेगस तंत्रिका के द्वारा कंट्रोल होती है, ठीक है। तो वेगस तंत्रिका जो है इसका नंबर होता है कितना, दस, ठीक है।
वेगस तंत्रिका का नंबर कितना होता है? तो दस नंबर की तंत्रिका होती है वेगस तंत्रिका, ठीक है? क्लियर हुआ? वेगस तंत्रिका का नंबर कितना होता है? दस नंबर तंत्रिका होती है वेगस तंत्रिका। और ये क्वेश्चन भी पूछा गया था कि दसवें नंबर की तंत्रिका का नाम बताइए, तो क्या था? वेगस तंत्रिका। दसवें तंत्रिक दसवें नंबर की जो तंत्रिका होती है वो किसको कंट्रोल करती है? तो हृदय के स्पंदन की दर को कंट्रोल करने का काम करती है, ठीक है? तो हृदय स्पंदन की दर जो है वो अलग-अलग जगह पर इसके अलग-अलग आंसर आने वाले हैं, ठीक है? ऐसा नहीं है कि एक ही चीज को हम रट करके बैठ जाएं, ठीक है? क्लियर? नेक्स्ट देखें, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए क्वेश्चन दे रखा है, हृदय के शिथिलन के समय, शिथिलन का मतलब होता है फैलना, ठीक है? शिथिलन का मतलब होता है फैलना, ठीक है? और संकुंचन, ठीक है, संकुंचन का मतलब होता है सिकुड़ना, सिकुड़ना, ठीक है? तो हृदय का शिथिलन हुआ, हृदय जब फैलेगा तो क्या होगा, ठीक है? हृदय जब फैलता है तो क्या होता है? जब हृदय फैलता है, ठीक है, जब भी हृदय फैलता है तो क्या होता है? पहला ऑप्शन दे रखा है कि हृदय से बाहर जाता है रुधिर, ठीक है। दूसरा दे रखा है कि रुधिर जो है वो हृदय में प्रवेश करता है। नेक्स्ट दे रखा है फेफड़ों में रुधिर प्रवेश करता है। नेक्स्ट है निलय से बाहर जाता है, ठीक है। तो फेफड़ों में प्रवेश करे या फिर बाहर जाए, ठीक है, बाहर जाए, ये सारे आउटपुट की कंडीशन है, ठीक है। लेकिन जब हमारा हृदय फैलता है, ठीक है, तो इसमें रुधिर प्रवेश करता है। क्या करता है? रुधिर प्रवेश करता है। और जैसे ही हृदय सिकुड़ता है तो उसके अंदर जो रुधिर था वो रुधिर प्रेशर से क्या होता है? बाहर निकलता है। तो यहां पर ध्यान रखें, यहां पर तीन जो ऑप्शन थे उसमें बाहर जाने की बात कर रहा था, ठीक है। फेफड़ों में प्रवेश करेगा तो हृदय से तो बाहर जाएगा ना, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो थे ये सारे बाहर के थे और इसमें था अंदर प्रवेश करेगा। तो राइट आंसर क्या था हमारा कि ऐसे समय में जो रुधिर है वो हृदय के अंदर प्रवेश करता है, ठीक है। क्लियर हो यहां तक बात? नेक्स्ट देखिए, हाँ एक और बात बता देता हूं मैं यहां पर, ठीक है। एक बात अभी थी हम लोगों ने बात की, ठीक है, हृदय का फैलना, ठीक है, फैलना, और एक बात की हमने क्या, सिकुड़ना। हृदय का सिकुड़ना कहलाता है सिस्टोल, सिस्टोल, सिस्टोल कहा जाता है, और फैलने को कहा जाता है डायस्टोल, ठीक है। हृदय के फैलने को क्या कहा जाता है? डायस्टोल, और हृदय के सिकुड़ने को क्या कहा जाता है? सिस्टोल कहा जाता है, ठीक है। चलिए हम यहां पर बात कर लेते हैं आगे।
क्वेश्चन है हमारा, प्रथम ध्वनि है, ठीक है, प्रथम ध्वनि निलय संकुचन के प्रारंभ में विकसित लब ध्वनि। नेक्स्ट है निलय संकुचन के प्रारंभ में विकसित डब ध्वनि। नेक्स्ट है संकुचन के अंत में विकसित लब ध्वनि। नेक्स्ट है संकुचन के अंत में विकसित डब ध्वनि, ठीक है। तो क्या होता है यहाँ पर, लब ध्वनि, डब ध्वनि, प्रथम ध्वनि कौन सी होती है? पहली जो ध्वनि होती है वो होती है लब, ठीक है। पहली ध्वनि कौन सी होती है? लब ध्वनि होती है, ठीक है। और ये कब आती है? तो यहाँ पर हम निलय या आलिंद, यहाँ पर सीधा सीधा यहाँ पर आंसर नहीं लगा सकते, ठीक है। किसी भी पर्टिकुलर यहाँ पर भाग को हम यहाँ पर टारगेट नहीं करेंगे, हम बात करेंगे सॉरी संकुचन के कारण, ठीक है। तो संकुचन के कारण आती है और कौन सी ध्वनि आती है? लब ध्वनि आती है, ठीक है। संकुचन के कारण कौन सी ध्वनि आती है? लब ध्वनि यहाँ पर आती है, ठीक है। तो सी क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर, ठीक है, सी राइट आंसर हो जाएगा इसका। नेक्स्ट देखिए, देखिए यहाँ पर दे रखा है क्वेश्चन में कि किसके रुधिर में यूरिया की मात्रा सर्वाधिक होती है? किसके रुधिर में यूरिया की मात्रा सर्वाधिक होती है? पहला दे रखा है यकृतीय निवाहिका उपतंत्र में, नेक्स्ट दे रखा है यकृतीय सिरा में, नेक्स्ट है यकृतीय निवाहिका सिरा में, और नेक्स्ट है हमारे पास में यकृत पृष्ठीय महासिरा में, ठीक है। तो यूरिया की मात्रा जो है वो अधिक किसके अंदर होती है? यूरिया की मात्रा अधिक किसके अंदर होती है, ठीक है। तो यदि हम बात करें यूरिया की, तो हमारे शरीर के अंदर यूरिया का जो फॉर्मेशन होता है वो अमोनिया से होता है, ठीक है। हमारे शरीर में अमोनिया को यूरिया में बदला जाता है और ये बदलने का कार्य जो है वो यकृत करता है। कौन करता है? यकृत। तो यकृत में जो है रुधिर आएगा और यकृत से रुधिर बाहर जाएगा। जब यकृत में रुधिर आएगा तो उसमें क्या चीज आएगी? अमोनिया। और जब रुधिर बाहर जाएगा तो क्या चीज बाहर जाएगी उसमें? ठीक है, यूरिया जो है वो बाहर निकलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? यकृतीय सिरा या फिर यकृतीय निवाहिका सिरा, दो यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है। तो जो यकृत से बाहर निकलने वाली सिरा होगी और ये रुधिर को लेकर के जाएगी कहाँ, ठीक है, तो ये रुधिर को जो है वो लेकर के जाएगी आगे, मतलब कोई भी अंग से रुधिर जो है वो वापस हृदय के पास में घूम करके आता है, तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा क्या? यकृतीय सिरा के द्वारा, ठीक है। तो यकृतीय सिरा जो है वो यहाँ पर लेकर के आएगी। बी राइट आंसर है सभी का, ठीक है, ठीक था, सभी का राइट आंसर था। नेक्स्ट देखिए, यहाँ पर दिया गया है कि ऑक्सीजन युक्त शुद्ध रुधिर, ऑक्सीजन युक्त शुद्ध रुधिर किसमें होता है? ठीक है, पल्मोनरी धमनी में, पल्मोनरी सिरा में, वृक्कीय सिरा में, ठीक है, या फिर यकृतीय निवाहिका में, ठीक है। हम लोगों ने बात की थी कि एकमात्र सिरा ऐसी है जिसमें ओटो युक्त शुद्ध रुधिर बहता है, ठीक है। एकमात्र ऐसी सिरा है जिसमें ओटो युक्त शुद्ध रुधिर बहता है, वह कौन सी है? एकमात्र ऐसी सिरा जिसमें ओटो युक्त शुद्ध रुधिर बहता है तो वो है कौन सी? पल्मोनरी। इसी को कहते हैं क्या? फुफ्फुसीय, ठीक है। तो फुफ्फुसीय के अंदर जो है वो कैसा रुधिर बहता है? वो बहता है शुद्ध रुधिर, ठीक है। पहली, सॉरी ये धमनी हो गई, यहाँ पर गलती से लग गया ये आंसर, ठीक है, ठीक। तो राइट आंसर क्या होगा? सिरा, कौन सी वाली? ठीक है, तो ये होगा कौन सा? पल्मोनरी सिरा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन, किस रुधिर वाहिनी में यूरिया की मात्रा सबसे कम होती है? ठीक है, यूरिया की मात्रा सबसे कम किसमें होगी? तो सिंपल बात हम यहाँ पर करें कि यूरिया की मात्रा कम कहाँ होगी, तो हमने अभी बात की कि यकृत जो होता है, यकृत वो यूरिया बनाता है, ठीक है, यूरिया बनाता है। और जो वृक्क है, वृक्क वो यूरिया को कन्वर्ट कर देता है किसमें? मूत्र में, ठीक है। और मूत्र जो है वो मूत्र वाहिनी से बाहर निकल जाता है, ठीक है, वाहिनी से बाहर निकल जाता है। तो वृक्क के पास जो रुधिर आएगा उसमें यूरिया होगा, लेकिन वो मूत्र वाहिनी से क्या हो जाएगा? अलग। और अब वृक्क या किडनी से जो सिरा बाहर जाएगी, कौन बाहर निकलेगी? सिरा, उसके अंदर जो है क्या नहीं मिलने वाला, ठीक है, यूरिया हमें कम मिलने वाला है। तो हम यहाँ पर आंसर लगाएंगे वृक्क की सिरा, ठीक है। वृक्क की सिरा के अंदर जो है वो क्या होगा? यूरिया की मात्रा कम होगी, ठीक है। डी इसका क्या हो जाएगा? राइट आंसर, ठीक है। क्लियर यहां तक? हाँ, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, क्वेश्चन है कि यकृतीय सिरा में होता है, यकृत की जो सिरा होती है उसके अंदर क्या होता है, ठीक है। तो यकृत की सिरा में क्या होता है? अधिक यूरिया, कम विटामिन, अधिक ग्लूकोज, ठीक है, कम राइबोफ्लेविन। यकृत की जो सिरा है उसमें क्या होता है? तो यकृत से जो सिरा निकलेगी उसके अंदर अधिक मात्रा में क्या मिलेगा? यूरिया हमें मिलेगा, क्योंकि यकृत क्या कर रहा है? यकृत यूरिया का क्या करता है? निर्माण करता है, ठीक है। तो यकृत से निकलने वाली सिरा के अंदर अधिक मात्रा में हमें यूरिया मिलने वाला है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो यहाँ पर दे रखा है, रुधिर का पीएच धमनी व सिरा में होता है, सिरा में अधिक समान, धमनी में अधिक या अनिश्चित, ठीक है। बड़ा ही सिंपल सा क्वेश्चन है, ठीक है। हम लोग अच्छी तरीके से जानते हैं कि रक्त का जो पीएच होता है वो 7.4 पीएच होता है, ठीक है, ये हम लोगों ने पढ़ा है। लेकिन ये बताइए कि रक्त का जो पीएच है वो धमनी में कितना होता है, सिरा में कितना होता है, ठीक है। क्या दोनों में समान होता है, क्या सिरा में अधिक होता है, क्या धमनी में अधिक होता है, ठीक है, या हम कोई डिसाइड नहीं कर सकते, अनिश्चित होता है। फटाफट से बताएं। बड़ा ही सिंपल सा क्वेश्चन है, फटाफट से आंसर दें। देखिए सभी के लगभग कमेंट्स आ गए हैं। बात करें यहां पर तो हमने आज तक बात की है किसकी, रुधिर की, कि रुधिर का जो पीएच है वो कितना होता है, 7.4, ठीक है। अब वो चाहे धमनी में हो चाहे सिरा में हो, किसी भी चीज में हो, ठीक है, वो पीएच कितना होगा इसका, ठीक है, 7.4 होगा। इसलिए यहां पर राइट आंसर ध्यान रखें, दोनों में क्या आएगा, समान, दोनों में क्या रहेगा, समान रहेगा, ठीक है। क्योंकि बच्चे कंफ्यूज रहते हैं कि सिराओं के अंदर CO2 युक्त बहता है, ठीक है, धमनी के अंदर O2 युक्त बहता है, शुद्ध रुधिर जहां बहेगा वहां पर पीएच कम होगा, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। यहां पर जो पीएच वैल्यू है वो दोनों में क्या होती है, समान होती है, ठीक है, इसलिए क्वेश्चन को लेकर के आए हैं यहाँ पर। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, क्वेश्चन यहां पर सिंपल सा है, नब्ज की दर मापी जाती है, सिरा से मापते हैं, धमनी से मापते हैं, तंत्रिका से मापते हैं या केशिका से मापते हैं। नब्ज जो मापी जाती है, ठीक है, वो किससे मापते हैं, नब्ज की जो दर है वो किससे मापी जाती है, नब्ज की जो दर है वो किससे मापी जाती है, फटाफट से बताना है नब्ज की दर। तो नब्ज की जो दर होती है, ठीक है, वो हम धमनी से ही मापते हैं, ठीक है, और नब्ज जो है वो हम लोग हाथ से मापते हैं, यहां से, ठीक है, यहां से मापेंगे तो यहां पर कौन सी धमनी होती है जिससे हम यहां पर नब्ज को मापते हैं, ठीक है। नब्ज मापने के लिए जो धमनी होती है, ठीक है, उस धमनी का नाम क्या है ये हमें बताना है। और नब्ज मापने के लिए हम यंत्र का उपयोग करें, ठीक है, तो किस यंत्र से नब्ज को मापा जाता है, ठीक है, किस यंत्र से नब्ज को मापा जाता है ये भी बताना है, ठीक है। तो देखिए यहां पर जो धमनी होती है उसका नाम है ब्रेकियल, ठीक है, ब्रेकियल धमनी। और जो यंत्र होता है उसको कहते हैं स्फाइग्मोमीटर। क्या कहते हैं? स्फाइग्मोमीटर, ठीक है, स्फाइग्मोमीटर, ठीक है। अब मैं बता दूं यहां पर ये तो हो गया स्फाइग्मोमीटर जो क्या मापता है? नब्ज, ठीक है। और जो बीपी मापता है, बीपी मापने का जो यंत्र है उसको कहा जाता है स्फाइग्मो, स्फाइग्मोमैनोमीटर, स्फाइग्मोमैनोमीटर, ठीक है। स्फाइग्मोमैनोमीटर के द्वारा, ठीक है, क्या मापा जाता है? बीपी मापा जाता है, ठीक है। और स्फाइग्मोमीटर के द्वारा क्या मापा जाता है? तो नब्ज को मापा जाता है, ठीक है, ध्यान रहे, ठीक है। चलिए आगे बढ़े। हाँ भाई, क्वेश्चन सिंपल फिर से आ गया है कि एक सामान्य व्यक्ति का रक्त दाब बीपी कितना होना चाहिए, ठीक है। एक सामान्य व्यक्ति का रक्त दाब जो है वो कितना होना चाहिए ये हमें बताना है। एक सामान्य व्यक्ति का रक्त दाब जो है वो कितना होना चाहिए। सभी लोगों का राइट आंसर आया है, ठीक है, 120 बटे अस्सी। क्या सिस्टम है ये 120 बटे अस्सी? तो 120 जो है वो क्या होना चाहिए? ये होना चाहिए क्या? सिस्टोल। सिस्टोल जब होगा, हृदय जब सिकुड़ेगा, ठीक है, तो रुधिर का जो दाब है वो कितना होना चाहिए? 120 होना चाहिए, ठीक है। और 80 जो है वो किसका होना चाहिए? तो ये डायस्टोल के समय, ठीक है, डायस्टोल के समय जब हृदय फैलेगा तब कितना होना चाहिए, ठीक है। तो राइट आंसर क्या होगा हमारा? 120 बटे अस्सी, ठीक है, 120 बटे अस्सी यहां पर क्या होगा? राइट आंसर होगा, ठीक है, क्लियर। चलिए बात करें हम आगे। देखिए यहां पर जो क्वेश्चन है वो दिया गया है कि हृदय का गति प्रेरक होता है, हृदय का गति प्रेरक क्या होता है? तो यहां पर ऑप्शन में थोड़ी सी यहां पर मिस्टेक है, यहां पर कर देना एस ए गांठ, ठीक है। नोड को का, क्या कहा जाता है? गांठ भी कहा जाता है, ठीक है। तो ये है हमारे पास में एवी नोड, एस ए नोड, ठीक है, कॉर्टिटेंडिन, ठीक है, या फिर एवी पट। तो हृदय का जो गति प्रेरक होता है वो कौन होता है? हम लोगों को अच्छी तरीके से मालूम है कि एस ए नोड को ही हम कहते हैं पेसमेकर या गति प्रेरक, ठीक है, पेसमेकर या क्या कहते हैं, गति प्रेरक, ठीक है, क्लियर। यहां पर देखिए नेक्स्ट यदि हम बात करें, नेक्स्ट जो हमारे पास में क्वेश्चन है 27 नंबर का क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है लसिका की परिभाषा जो है वो क्या बना सकते हैं? डब्ल्यूबीसी युक्त रुधिर, ठीक है, आरबीसी रहित रुधिर, प्लेटलेट्स रहित रुधिर, ठीक है, या फिर प्लाज्मा युक्त रुधिर। लसिका की जो है परिभाषा हम क्या बना सकते हैं ये हम लोगों को बताना है, ठीक है, कि हम लोग जो है लसिका की परिभाषा क्या बना सकते हैं। लसिका की परिभाषा, तो लसिका जो होती है वो आरबीसी रहित रुधिर होता है, ठीक है। आरबीसी को यदि हम क्या कर दें, हटा दें, तो वो कहलाता है क्या, लसिका, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा बी, ठीक है, राइट आंसर क्या होगा इसका, बी, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, क्वेश्चन यहां पर दिया गया है कि हृदय स्पंदन तथा रुधिर दाब किससे नियंत्रित होता है? ये फिर से रिपीट क्वेश्चन है, ठीक है, सब लोग जानते हैं, एड्रेनलिन से होता है। किससे होता है? एड्रेनलिन से होता है। नेक्स्ट देखें, हाँ यहां पर एक क्वेश्चन बनेगा, यहां से हो सकता है ज्यादा भी क्वेश्चन बना दे। हिपेरिन करता है, ठीक है, हिस्टामिन का निर्माण, धर स्कंदन, फाइब्रिनोजन का फाइब्रिन में परिवर्तन, या फिर रुधिर स्कंदन को रोकना, ठीक है। हिपेरिन जो है वो एक विशेष प्रकार का प्रोटीन है। हिपेरिन क्या है? एक विशेष प्रकार का प्रोटीन है, ठीक है। और हिपेरिन नामक जो प्रोटीन है इसका निर्माण यकृत में होता है। कहां पर होता है? यकृत में होता है। और सिंपल इसका यदि हम बात करें कार्य क्या होता है, तो ये क्या करता है? रुधिर स्कंदन को रोकता है, ठीक है। हमारे शरीर के अंदर, ठीक है, धमनी शिराओं के अंदर जो रुधिर बहता है, ठीक है, उसको यहां पर रक्त का थक्का बनने से रोकता है शरीर के अंदर, तो वो कौन है? हिपेरिन, ठीक है। एक और है हमारे पास, एक जानवर आता है, ठीक है, एक जंतु है जो सब लोग जानते होंगे, ठीक है, जोंक।
एक जंतु है जोंक, ये क्या करता है? रक्त चूसता रहता है, ठीक है। जोंक जो है वो रक्त चूसता रहता है कंटिन्यू। ये किस कारण से रक्त ज्यादा टाइम तक चूस पाता है, ठीक है, तो ये जो जोंक है ये अपनी लार के साथ में, ठीक है, एक पदार्थ स्रावित करता है जिसको कहते हैं हिरुडीन। क्या कहते हैं? हिरुडीन, ठीक है। हिरुडीन भी क्या है? एक प्रकार का प्रोटीन है और ये भी रक्त स्कंदन को रोकता है, रक्त का थक्का नहीं जमने देता, ठीक है। तो रक्त का थक्का कौन नहीं जमने देता? हिपेरिन। हिपेरिन हमारे अंदर है, ठीक है। और हिरुडीन एक जोंक जो है, ठीक है, हिरुडिनेरिया कहते हैं इसको, जो जोंक है, जोंक हिरुडीन नामक प्रोटीन स्रावित करता है जिसके कारण रक्त का थक्का नहीं जमता, ठीक है। चलिए बात करें आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। क्वेश्चन यहां पर दिया गया है, हृदय स्कंदन किस कपाल तंत्रिका द्वारा नियंत्रित होता है? हम लोगों ने अभी नाम लिया था इसका, ठीक है, कौन सी तंत्रिका है? वेगस तंत्रिका। तो वेगस तंत्रिका का क्रमांक कौन सा है, वेगस तंत्रिका का नंबर कौन सा है, ये हमें बताना है, ठीक है। वेगस तंत्रिका का नंबर कितना है ये हम लोगों को यहाँ पर बताना है, ठीक है। तो वेगस तंत्रिका का नंबर कितना आता है? दस नंबर, ठीक है। तो ए सबका राइट आंसर है यहाँ पर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है हमारा वो यहां पर दिया गया है कि रुधिर का थक्का बनने में कौन सा, ठीक है, धनायन आवश्यक है, आवश्यक धनायन, ठीक है, कौन सा पॉजिटिव आयन हमें यहां पर आवश्यक होगा यदि हमें रक्त का क्या बनाना है, थक्का। तो सोडियम धनायन, कैल्शियम धनायन, पोटेशियम धनायन या फिर जस्ता धनायन, कौन सा धनायन यहां पर आवश्यक होता है रक्त का थक्का बनाने के लिए? रक्त का थक्का बनाने के लिए कौन सा धनायन चाहिए? तो यहां पर कौन सा धनायन चाहिए हमें? कैल्शियम प्लस टू, ठीक है। क्या चाहिए हमें? कैल्शियम प्लस टू की यहां पर आवश्यकता होती है, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी, कैल्शियम का धनायन हमें यहां पर आवश्यक होता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, क्वेश्चन यहां पर दे रखा है विटामिन के कार्य करता है कैल्शियम व फॉस्फेट की उपापचय क्रिया को नियंत्रित करना, कार्बोहाइड्रेट का उपापचय करना, रुधिर का स्कंदन करना या फिर श्वसन। तो ये विटामिन के जो है वो रक्त स्कंदन की क्रिया को प्रेरित करता है, रुधिर का थक्का बनाने में सहायता करता है, ठीक है। कौन सा विटामिन? विटामिन के, ठीक है। तो विटामिन के क्या करेगा? रुधिर का थक्का बनाने में सहायता करता है। क्लियर हुआ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
नेक्स्ट जो क्वेश्चन है हमारा, देखिए रुधिर स्कंदन रोकने के लिए आवश्यक है। यदि हमें, ठीक है, रक्त को हमें कहीं पर स्टोर करके रखना है, ठीक है भाई, क्या होता है ब्लड बैंक के अंदर, ब्लड बैंक के अंदर रुधिर को रखा जाता है और हम चाहते हैं कि रुधिर का थक्का ना बने तो उसके अंदर किस चीज को मिलाया जाता है, ठीक है, रक्त का थक्का बनने से रोकने के लिए उसमें किस चीज को मिलाया जाता है, फटाफट से बताना है, ठीक है, कि रक्त का थक्का बनने से रोकने के लिए क्या चीज मिलाया जाता है इसके अंदर, ठीक है। देखिए यहां पर सबके अलग अलग आंसर आ रहे हैं, यहां पर ध्यान रखना कि रक्त का थक्का बनने से रोकने के लिए, ठीक है, यहां पर क्या मिलाएंगे हम, सोडियम ऑक्जेलेट। क्या मिलाते हैं, सोडियम ऑक्जेलेट का यहां पर इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो डी यहां पर क्या होगा, राइट आंसर। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, क्वेश्चन यहां पर दिया गया है रुधिर वर्ग स्थापित होता है। जो ब्लड ग्रुप हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है, ब्लड ग्रुप्स जो हम लोग पढ़ते हैं वो किस चीज से डिसाइड किया जाता है, ठीक है। ब्लड ग्रुप का जो डिसाइड करते हैं वो किससे करते हैं, रक्त प्लाज्मा से, श्वेत रक्ताणु की झिल्ली से, लाल रक्ताणु की झिल्ली से, या सभी से, ठीक है। रुधिर वर्ग जो ब्लड ग्रुप है वो किसके द्वारा डिसाइड किया जाता है, ब्लड ग्रुप को किसके द्वारा डिसाइड किया जाता है, फटाफट से बताना है। वेरी गुड। चलिए तो यहां पर बात करें, ठीक है, सभी के कमेंट्स आ चुके हैं। देखिए अब समझ लीजिए कि यहां पर गलती क्या कर रहे हैं हम लोग, ठीक है। हम बात करेंगे यहां पर ब्लड ग्रुप, अच्छे से समझ लेना इस चीज को, गलतियां यहीं पर होती है। ब्लड ग्रुप का जो निर्धारण है वो एंटीजन के द्वारा किया जाता है, एंटीजन, ठीक है। अब यदि किसी व्यक्ति में एंटीजन ए है तो उसका ब्लड ग्रुप ए होगा, एंटीजन बी है तो बी होगा, ए बी है तो ए बी होगा, और एंटीजन नहीं है तो उसमें कौन सा होगा, ओ ब्लड ग्रुप होगा, ठीक है। ये क्लियर हुआ, ये एंटीजन के द्वारा निर्धारित होता है। अब यहां पर ऑप्शन में तो हमारे पास एंटीजन का कोई लफड़ा है ही नहीं, ठीक है। बात यह है कि जो एंटीजन है ये पाया कहां जाता है, ठीक है, एंटीजन पाया कहां जाता है, ठीक है, पाया कहां जाता है।
ये बताना है। अब ये हमें पता चल गया कि एंटीजन कहां पाया जाता है तो हमें उसका आंसर पता चल जाएगा, ठीक है। तो देखिए रुधिर वर्ग का यदि हम बात करें, एंटीजन जो है वो कहां पर मिलेगा? एंटीजन मिलता है आरबीसी जो होती है, लाल रुधिराणु, उसकी झिल्ली में, ठीक है। कहां मिलेगा? लाल रुधिराणु के अंदर, ठीक है। उसका जो आवरण होता है, उसकी जो झिल्ली होती है, उसमें मिलेगा, ठीक है। यहां पर हमारे पास में लाल रुधिराणु, ठीक है। और जब लाल रुधिराणु हमें यहां पर मिलेगा तो आंसर भी हमारा यही होगा, ठीक है। तो एंटीजन कहां पर पाया जाता है? आरबीसी की सतह पर, ठीक है, आरबीसी की सतह पर। और यदि पूछ लिया जाए कि एंटीबॉडी कहां पर पाई जाती है, एंटीबॉडी, ठीक है, तो एंटीबॉडी हमें कहां मिलेगी? रक्त प्लाज्मा में, ठीक है। एंटीबॉडी कहां मिलती है? रक्त प्लाज्मा में मिलती है, ठीक है। और एंटीजन कहां मिलता है? तो एंटीजन कहां मिलेगा? आरबीसी की सतह पर मिलता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़े। इस क्वेश्चन का आंसर सभी का गलत था भाई, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, क्वेश्चन है कि विकासशील भ्रूण में लाल रुधिर कणिकाओं का निर्माण कहां होता है? सिंपल हम यहां पर बात कर लेते हैं, रक्त का निर्माण, रक्त का निर्माण, तो रक्त का निर्माण जो है वो कहां पर होता है भाई? जहां पर लाल रुधिर कणिकाएं बनेगी वहां पर क्या बन जाएगा? जहां पर लाल रुधिर कणिकाएं बनेंगी वहां रुधिर भी बनेगा, जहां पर रुधिर बनेगा वहां पर लाल रुधिर कणिकाएं भी बनेंगी, ठीक है। तो यहां पर जो आंसर है अस्थिमज्जा, यकृत, सॉरी अस्थिमज्जा जो है वो यहां पर गलत है, ठीक है। यहां पर मैं क्लियर कर दूं कि यहां पर राइट आंसर क्या आएगा? यकृत। इसके अलावा यदि एक और ऑप्शन हमारे पास में होता, ठीक है, अपरा का, अपरा या प्लेसेंटा, अपरा को ही क्या कहते हैं? प्लेसेंटा भी कहते हैं, ठीक है। तो उसके द्वारा भी यहां पर क्या बनाया जाता है? रुधिर या आरबीसी बनाई जाती है, ठीक है। ध्यान रखना, अस्थि मज्जा जो है वो केवल और केवल, ठीक है, वयस्क मनुष्य के अंदर, ठीक है, किसके अंदर है? वयस्क मनुष्य के अंदर रुधिर का निर्माण करती है, आरबीसी का निर्माण करती है, ठीक है, वयस्क मनुष्य में। यहां पर बात क्या कर रहा है? विकासशील भ्रूण, अभी गर्भ के अंदर है बच्चा, ठीक है, और जब बच्चा गर्भ के अंदर है, तीन या चार महीने का बच्चा गर्भ के अंदर है, तो उसमें अस्थि नहीं बनती, अस्थि मज्जा भी नहीं बनती, ठीक है। तो वहां पर या तो अपरा बनाएगी या कौन बनाएगा? यकृत यहां पर रुधिर का निर्माण करता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, यहां पर जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन है कि हृदय धमनी में डब, भाई हृदय की ध्वनि जो है डब, वो किससे उत्पन्न होती है? मिट्रल कपाट खुलने से, ठीक है, मिट्रल कपाट के बंद होने से, ठीक है, एओ, एओर्टा, ये एक्चुअल में, ठीक है, एओर्टिक है, ठीक है, एओर्टिक के आधार पर स्थित अर्धचंद्राकार, ठीक है, कपाटों के बंद होने से या फिर ट्राइकस्पिड कपाट का खुलना, ठीक है। तो जो डब की ध्वनि है वो कहां से आती है, ठीक है। तो दो ध्वनियां हमने ध्यान रखनी है। एक हमारे पास में ध्वनि थी, कौन सी वाली, एक थी लब और दूसरी थी डब, ठीक है। तो लब ध्वनि जो है, ठीक है, वो डाइकस्पिड, डाई और ट्राई या बाई, ठीक है, डाई की जगह हम बाई भी कर सकते हैं, ठीक है। बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड वाल के बंद होने पर आती है लब, ठीक है। बात कर रहे हैं यहाँ पर डब, तो डब ध्वनि कब आती है? तो ये आती है अर्ध चंद्राकार, अर्ध चंद्राकार वाल के बंद होने पर, ठीक है। तो अर्ध चंद्राकार कहां पर है? तो ये रहा अर्ध चंद्राकार कपाटों के बंद होने पर, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका क्या, से, ठीक है। डब ध्वनि कब आएगी? तो अर्ध चंद्राकार वाल जो होते हैं उनके बंद होने पर आती है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, क्वेश्चन यहां पर दे रखा है कि हृदय गति का निर्धारण, हृदय गति का निर्धारक कहलाता है। हृदय गति का जो निर्धारण करने वाला होता है उसको हम क्या कहते हैं, ठीक है। एट्रियोवेंट्रिकुलर नोड, नेक्स्ट दे रखा है पेपिलरी पेशियां, नेक्स्ट दे रखा है, ठीक है, पुरकिंजे, ये पुरकिंजे है, ठीक है। नेक्स्ट दे रखा है यहां पर, ठीक है, सिरा आलिंद नोड, पुरकिंजे तंतु यहां पर पूरा होगा, हृदय के अंदर पाए जाते हैं पुरकिंजे तंतु, ठीक है। देखिए तो यहां पर आंसर क्या होगा फटाफट से बताएं। हृदय गति निर्धारक हम लोगों ने पढ़ा है, हृदय गति निर्धारक S A node, S A node होता है कौन? हृदय गति निर्धारक, ठीक है। इसी को कहा जाता है क्या? पेसमेकर, लेकिन यहां पर ऑप्शन में ही नहीं है, ठीक है। तो यहां पर क्या किया, एस ए नोड का हिंदी वर्जन कर दिया यहां पर, ठीक है। तो एस ए नोड की जो फुल फॉर्म होती है वो होती है साइनो ऑर्टियम ऑर्टियम नोड, ठीक है, साइनो ऑर्टियम नोड। साइनो ऑर्टियम नोड को हिंदी में कहें तो ये कहलाती है सिरा, ठीक है, आलिंद, सिरा आलिंद नोड या घुंडी, ठीक है, सिरा आलिंद नोड या घुंडी, ठीक है। तो राइट आंसर क्या होगा भाई इसका? जो गति निर्धारक होता है उसको कहा जाता है सिरा आलिंद नोड, ठीक है। तो द इसका क्या है, राइट आंसर है, ठीक है। सभी बच्चों ने सी यहां पर राइट आंसर किया था, लोकेश प्रजापत का सही है डी, ठीक है। तो यहां पर ध्यान रखना है हमें, क्वेश्चनों का थोड़ा सा ध्यान रखें, ठीक है, क्योंकि यदि देखिए हर लेवल के क्वेश्चन हैं हमारे पास में, छोटे भी हैं तो बड़े लेवल के भी हैं, कुछ क्वेश्चन ऐसे भी हैं जो आप लोग सब जानते हैं, ठीक है। जब आप लोग सब जानते हैं, ऐसे क्वेश्चन जब आप लोगों के पास में आते हैं तो आप सब यही समझते हैं कि क्वेश्चनों का कोई लेवल नहीं है, और जब क्वेश्चनों का लेवल आता है तो क्वेश्चन का आंसर आप लोगों का गलत हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर हर टाइप के क्वेश्चन हैं, ठीक है, जो मैक्सिमम रिपीट होते हैं वो भी हैं, जो रिपीट होते हैं वो मैक्सिमम आप लोगों ने पढ़ रखे हैं, जो नए क्वेश्चन हैं वो आप लोगों ने नहीं पढ़ रखे, ठीक है। देखिए न्यूरोजेनिक हृदय होता है, फटाफट से बताएं, चूहों में, खरगोश में, मानव में या फिर कशेरुकियों में, अकशेरुकियों में। न्यूरोजेनिक हृदय किसमें होता है, फटाफट से बताना है। न्यूरोजेनिक हृदय, तो जो न्यूरोजेनिक हृदय होता है ये हृदय पाया जाता है अकशेरुकियों में, वे जीव जंतु जिनके अंदर रीढ़ की हड्डी नहीं होती, ठीक है, जिनमें कशेरुक दंड नहीं पाई जाती है, उनके अंदर जो हृदय होता है, ठीक है, वो क्या होता है, क्या कहलाता है, न्यूरोजेनिक हृदय कहलाता है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। क्वेश्चन है हमारे पास में, देखिए हृदय को जानने वाले, हृदय को जाने वाली तंत्रिका का नाम है। जो हृदय के पास जो तंत्रिका जाती है उसका नाम क्या है? हृदय के पास जाने वाली तंत्रिका का नाम बताइए जो हृदय की गति को नियंत्रित करती है, जो हृदय की गति को नियंत्रित करती है उसका हमें नाम बताना है, ठीक है। तो हृदय की गति को कंट्रोल करने वाली तंत्रिका का नाम हमने देखा था वेगस तंत्रिका। अनुक्रमांक कितना है इसका? दस, ठीक है। वेगस तंत्रिका का अनुक्रमांक कितना होता है? तो इसका अनुक्रमांक होता है दस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए डायफ्राम को रुधिर कौन सी धमनी पहुंचाती है? ठीक है, डायफ्राम को रुधिर कौन सी धमनी के द्वारा दिया जाता है ये हम लोगों को बताना है। ठीक है, पहला दे रखा है कोरोनरी, दूसरा दे रखा है यहाँ पर कॉर्डियक, नेक्स्ट दे रखा है फ्रेमिक, नेक्स्ट दे रखा है, ठीक है, ये ऑप्शन यहाँ पर था पुल्मोनेरी, ठीक है, पुल्मोनेरी। फटाफट से बताना है कि यहां पर क्या होगा। ठीक है, डायफ्राम, देखिए जो हमारे फेफड़े होते हैं, हमारे जो फेफड़े होते हैं, ठीक है, इस फेफड़ों के नीचे एक पेशीय संरचना होती है, इस पेशीय संरचना को कहा जाता है डायफ्राम। ठीक है, इसको कहा जाता है क्या? डायफ्राम। इस डायफ्राम को रुधिर पहुंचाने वाली, ठीक है, धमनी का हमें नाम बताना है। डायफ्राम को, ठीक है, रुधिर पहुंचाने वाले धमनी का क्या नाम है? तो डायफ्राम को जो रुधिर पहुंचाती है उसका नाम क्या है? फ्रेमिक धमनी। ठीक है, कौन सी है? फ्रेमिक धमनी। ठीक है, चलिए तो यहां पर क्या आंसर हो गया इसका? से। इसमें भी किसी का आंसर सही नहीं था। ठीक है, चलिए जैसे नया कोई क्वेश्चन आता है तो मैं बता रहा हूं फिर से, सबके आंसर गलत हो जाते हैं, उसके बाद भी बच्चे बोलते रहते हैं सर कुछ तो नया दीजिए। देखिए क्वेश्चन हर टाइप के हैं, सारे आ रहे हैं। ठीक है, डायस्टोल के समय, डायस्टोल जब होगा तो क्या होगा? ठीक है, एक होता है सिस्टोल, एक होता है डायस्टोल। सिस्टोल का मतलब हृदय का सिकुड़ना, डायस्टोल का मतलब होता है हृदय का फैलना। ठीक है, तो जब हृदय फैलता है, ठीक है, डायस्टोल जब होता है तो रुधिर जो होता है हृदय में प्रवेश करता है। ठीक है, हृदय में क्या करता है? प्रवेश करता है। तो पहला जो है वो इसका क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, जब हृदय फैलता है तो क्या होता है? ठीक है, तो रुधिर जो है हृदय में प्रवेश करता है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है यहां पर, हिपेरिन कहां पर बनता है? हिपेरिन रुधिराणु में, रक्त प्लाज्मा में, यकृत में या फिर प्लीहा में। हिपेरिन जो है वो कहां पर बनता है ये बताना है हमको। हिपेरिन कहां पर बनता है? हिपेरिन कहां पर बनता है फटाफट से बताना है।
वेरी गुड, सभी का राइट आंसर है। देखिए हिपेरिन जो है वो कहां पर बनता है? यकृत के अंदर बनता है, ठीक है। तो हिपेरिन एक प्रोटीन है जो रक्त का थक्का बनने से रोकता है, ठीक है। नेक्स्ट बात करें, देखिए क्वेश्चन है केंद्रक युक्त लाल रुधिराणु होते हैं, ठीक है, खरगोश में, चूहे में, मानव में, मेंढक में केंद्रक युक्त लाल रुधिराणु होते हैं। किसके अंदर पाए जाते हैं केंद्रक युक्त लाल रुधिराणु? ठीक है, मनीष मीणा, मनीष मीणा कह रहे हैं कि सर यकृत या लीवर, अरे भाई एक ही है ये, यकृत कह लो, लीवर कह लो, ठीक है, हिपेटो कह लो, ठीक है, हिपेटो का मतलब भी यकृत ही होता है, ठीक है, इसी को कहते हैं क्या? जिगर, ठीक है, जिगर भी इसी को कहते हैं, कलेजा भी इसी को कहते हैं, ठीक है, कलेजा, ठीक है, कलेजा या जिगर भी इसी को कहा जाता है, लीवर को, ठीक है, लीवर, यकृत, ठीक है, हिपेटो, जिगर, कलेजा एक ही है, ठीक है, यहां कंफ्यूज मत होना। तो यहां पर आंसर क्या होगा फटाफट से बताएं। केंद्रक युक्त, देखिए हम लोग जानते हैं केंद्रक युक्त आरबीसी की बात कर रहा है, और आरबीसी जो स्तनधारी होते हैं, स्तनधारी, उनकी आरबीसी के अंदर केंद्रक नहीं पाया जाता। ये तीनों जो हैं वो स्तनधारी में आते हैं। मेंढक जो है वो स्तनधारी में नहीं आता, ये मेंढक एम्फीबिया वर्ग में आता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? दे, ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाइए। क्वेश्चन यहां पर कह रहा है कि हिस के बंडल का जो जाल होता है वो कहां मिलता है? समस्त हृदय भित्तियों में विस्तृत पेशी तंतु में पाया जाता है, केवल निलय भित्तियों के अंदर पाया जाता है, पाए जाने वाले पेशी तंतु है, ठीक है। नेक्स्ट है कि निलय में विस्तृत तंत्रिका तंतु। नेक्स्ट है कि पूरे हृदय में पाए जाने वाले तंत्रिका तंतु। तो हिस के जो बंडल है वो कहां पर मिलते हैं हमको ये बताना है, ठीक है। हिस बंडल जो है वो कहां पर मिलेंगे?
हिस बंडल जो है वो कहां पर मिलेंगे? ठीक है, सीमा मीना एला आर सर की जो क्लास थी वो आज नहीं हुई है, ठीक है। आज सुबह चार घंटे साइंस थी, उसके बाद रीजनिंग थी, ठीक है, उसके बाद फिर तुम्हारी जीके की क्लास थी, एल आर सर की आज कोई क्लास नहीं थी दिन में। चलिए, <clears throat> तो हिस बंडल जो है वो कहाँ मिलेंगे? ध्यान रखें, हृदय जो है वो हम लोगों ने इस प्रकार का देखा, और हृदय के अंदर, ठीक है, हम लोगों ने यहां पर देखा कि आलिंद और क्या है, निलय, ठीक है, यहां पर वाल लगे हुए हम लोगों ने देख लिए थे। यहां पर मध्य भाग हम लोगों ने यहां पर देखा था। तो यहां पर जो निलय वाला भाग है, ठीक है, इसी भाग की जो भित्ति है इसके अंदर यहां पर पाए जाते हैं हिस बंडल, ठीक है, यहां पर पाए जाते हैं क्या, हिस बंडल, ठीक है। तो निलय की भित्ति में पाए जाने वाले पेशीय तंतु के अंदर मिलेंगे क्या, हिस बंडल, ठीक है, हिस बंडल यहां पर मिलते हैं, क्लियर, ठीक है, तो ये ध्यान रखना। और यहीं पर मिलेंगे हमें क्या, पुरकिंजे तंतु, ठीक है, पुरकिंजे तंतु, ठीक है, तो पुरकिंजे तंतु भी यहीं पर मिलते हैं, हिस बंडल से जुड़े होते हैं, ठीक है। पुरकिंजे तंतु कहां पर होते हैं, हिस बंडल से जुड़े होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि स्तनधारियों के हृदय में दाएं आलिंद में पश्चिम महाशिरा किसके द्वारा खुलती है, ठीक है। जो हृदय है हमारा, ठीक है, इसका जो दायां वाला भाग है, ठीक है, ये वाला भाग, ठीक है, इसके अंदर एक पश्चिम महाशिरा है, ठीक है, इन्फीरियर वेना केवा जो है वो किसके द्वारा खुलती है, कौन सा वाल इसके आगे पाया जाता है, ठीक है, कौन सा वाल होता है, त्रिवलनी वाल, मिट्रल वाल, यूस्टेकियन वाल या फिर सर्पिल वाल, कौन सा वाल यहां पर पाया जाता है ये बताना है हमें, ठीक है। बताइए फटाफट से कि ये जो दायां आलिंद है, ठीक है, दायां आलिंद, ये हम बात कर चुके हैं पहले, ठीक है, वेरी गुड, सभी का राइट आंसर है यहाँ पर, ठीक है, कि यहाँ पर कौन सा वाल पाया जाता है, तो यूस्टेकियन वाल पाया जाता है पश्चिम महाशिरा में। अगर महाशिरा की बात करें तो थेबेशियन वाल पाया जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं।
ये क्वेश्चन सभी लोग जानते हैं, रुधिर का पीएच मान कितना होता है? रुधिर का पीएच मान कितना होता है? ठीक है, रुधिर का पीएच मान कितना होता है? रुधिर का पीएच मान, अमरचंद मीणा, हृदय का वजन, हृदय का वजन जो है पुरुष में लगभग 300 ग्राम, महिलाओं में 200 से 250 ग्राम, ठीक है। महिलाओं में हृदय कम होता है, ठीक है। मस्तिष्क का वजन भी महिलाओं में कम होता है, ठीक है। देखिए सभी का राइट आंसर है 7.4 पीएच, ठीक है, सभी लोग जानते हैं। और ध्यान रहे धमनी और शिरा दोनों में ही 7.4 पीएच मिलेगा, दोनों में बराबर मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रक्त किस प्रकार का ऊतक है? ठीक है, रक्त किस प्रकार का ऊतक है? रक्त जो है वो किस प्रकार का ऊतक है? पेशीय ऊतक, तरल संयोजी ऊतक, उपकला ऊतक या तंत्रिका ऊतक। रक्त जो है वो किस प्रकार का ऊतक होता है? फटाफट से बताना है भाई, ठीक है। रक्त जो है वो किस प्रकार का ऊतक होता है? तो रक्त जो है वो क्या होगा? तरल संयोजी ऊतक, ठीक है। बी इसका क्या हो गया? राइट आंसर। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है हमारे पास में कि रुधिर लगभग कितने प्रतिशत प्लाज्मा के रूप में पाया जाता है? रुधिर का जो प्लाज्मा होता है वो कितने प्रतिशत होता है? ठीक है, रक्त प्लाज्मा का परसेंटेज बताना है हमें, ठीक है। रक्त प्लाज्मा, रुधिर प्लाज्मा का जो प्रतिशत है वो कितना है? रक्त प्लाज्मा का प्रतिशत बताना है फटाफट से। वेरी गुड, सबसे पहले आया है हमारे पास में आंसर, ठीक है, लोकेश प्रजापति, दिलीप कुमार मीना, ठीक है, राकेश, रिंकू, मनीष, ठीक है, अनोखी, हेम, महेश, काजल, ठीक है, नितिन, सभी का आ गया, बहुत सारे कमेंट्स आ गए हैं, ठीक है। चलिए, तो ये है कितना परसेंट? पचपन परसेंट, ठीक है। तो ये कितने परसेंट पाया जाता है? पचपन परसेंट पाया जाता है, ठीक है। फटाफट से कमेंट्स करना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है, जो सबसे पहले, ठीक है, अभी ये करेंगे, जो सबसे पहले कमेंट्स करेगा, ठीक है, उसी का नाम हम यहाँ पर लेंगे सबसे पहले, और वो भी राइट आंसर के साथ में, ठीक है। जिसका राइट आंसर होगा उसी का नाम यहाँ पर लिया जाएगा, ठीक है।
चलिए बताइए, क्वेश्चन है कि प्रोथ्रोम्बिन जो है वह फाइब्रिनोजन प्रोटीन जो है का निर्माण कहां पर होता है? दोनों का निर्माण कहां पर होता है, फटाफट से बताएं। ठीक है, प्रोथ्रोम्बिन और फाइब्रिनोजन दोनों का जो निर्माण है वो कहां पर होता है, फटाफट से बताएं। दोनों का निर्माण कहां पर होता है? वेरी गुड, सबसे पहले आया है राकेश, ठीक है, नितिन, लोकेश, ठीक है, अनोखी, वीरू, बदन मीना, अमरचंद, ठीक है, अब बहुत सारे हो गए हैं नाम, ठीक है। चलिए, तो पहला यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है क्या? यकृत में, ठीक है। तो इन दोनों प्रकार के प्रोटीन का निर्माण कहां पर होता है? तो यकृत में होता है। और ये दोनों ही प्रोटीन क्या करते हैं? रक्त का थक्का बनाने में सहायता करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, चलिए इसका आंसर बताइए फटाफट से, ठीक है। प्रोथ्रोम्बिन व फाइब्रिनोजन प्रोटीन का जो है कार्य क्या है? प्रोथ्रोम्बिन व फाइब्रिनोजन प्रोटीन का कार्य क्या है, फटाफट से बताना है, फटाफट से बताना है। वेरी गुड, बदन का आया है सबसे पहले, फिर राजेश, राकेश, लोकेश, वीरू, नितिन, रिंकू, लोकेश, अनोखी, मनीष, मीना, अब बहुत सारे हो गए हैं नाम, ठीक है। चलिए, तो ये रक्त का थक्का बनाने में क्या करता है? सहायता करता है, ठीक है, दोनों के दोनों प्रोटीन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन यहां पर दे रखा है प्लाज्मा जो है वो किस रंग का द्रव होता है, ठीक है। रक्त प्लाज्मा का जो रंग है वो कैसा होता है, फटाफट से बताना है, ठीक है, कि रक्त प्लाज्मा का जो रंग है वो कैसा होता है, ठीक है। रक्त प्लाज्मा का रंग कैसा होता है, फटाफट से बताना है, ठीक है। इक्यावन में वीरू, एसके का पहले आया, फिर वीरू का, फिर संदीप, राकेश, लोकेश, हरिशंकर, शैलेंद्र, काजल, राकेश, महेश, अनोखी, बदन, धर्म, ये धर्म का गलत आया है, ठीक है, बदन का भी गलत है। पूछा किसका है? प्लाज्मा का, ठीक है। हल्का कैसा होगा? पीला, ठीक है। यदि पूछता हीमोग्लोबिन का, ठीक है, किसका पूछता? हीमोग्लोबिन का, ठीक है, तो आंसर करते क्या? हल्का बैंगनी या बैंगनी, ठीक है। ये थोड़ा सा अंतर ध्यान में रखना है, वहां पर कंफ्यूज होकर के यहां पर किसी भी प्रकार का, ठीक है, गलत आंसर टिक नहीं करना है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन फटाफट से बताएंगे।
रुधिर को द्रव अवस्था में कौन रखता है? कणिकाएं, लवण, आयन या प्लाज्मा? ठीक है, रुधिर को द्रव अवस्था के अंदर कौन रखता है? ठीक है, क्वेश्चन नंबर जो है बावन, फटाफट से बताना है। बावन में सबसे पहले राकेश, राकेश का आया है डी, नितिन, लोकेश, धर्म, धर्म का फिर से ए, धर्म के आंसर गलत आ रहे हैं भाई, ठीक है। चलिए अब सभी के आ गए हैं, ठीक है, नाम काफी हो गए। हाँ, तो कौन करेगा? प्लाज्मा, क्योंकि प्लाज्मा जो है वो रक्त का कितना प्रतिशत भाग बनाता है? पचपन प्रतिशत भाग बनाता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, क्वेश्चन है कि रक्त कणिकाओं का प्रतिशत कितना होता है, ठीक है। रक्त में जो कणिकाएं होती हैं, रक्त कणिकाएं, उनका प्रतिशत कितना होता है, फटाफट से बताना है। रक्त में रक्त कणिकाओं का प्रतिशत कितना होता है? रक्त में रक्त कणिकाओं का प्रतिशत कितना होता है? सबसे पहले राइट आंसर आया है लोकेश का, धर्म का फिर से डी, ठीक है, राजेश का डी, लोकेश, बदन, अनोखी, काजल, ठीक है। चलिए काफी बच्चों का है। रक्त कणिका की बात कर रहा है तो कितने प्रतिशत? पैंतालीस प्रतिशत। और जो प्लाज्मा होती है वो कितने प्रतिशत होती है? तो वो होती है पचपन प्रतिशत, ठीक है। तो दो ही तो चीज होती है रक्त के अंदर, ठीक है। एक होता है क्या? प्लाज्मा, और एक होता है क्या? रक्त कणिकाएं, ठीक है। तो हम लोगों ने पिछले क्वेश्चन में पूछा था रक्त कणिकाएं, बच कितना गया? पैंतालीस। पिछले में पूछा था प्लाज्मा, इस बार पूछ लिया क्या? रक्त कणिकाएं। तो नॉर्मल से क्वेश्चन है, देखिए यहाँ पर जल्दबाजी में सिर्फ नाम लाने के लिए कुछ भी टाइप मत करिए, ठीक है। कुछ बच्चे तो ऐसे हैं कि नाम लाने के लिए पहले से टाइप करके रखते हैं, कुछ भी हो नाम आना चाहिए अपना, ठीक है। लाल रक्त कणिकाओं का अन्य नाम बताना है। लाल रक्त कणिकाओं को किस नाम से जाना जाता है? फटाफट से बताएं, लाल रक्त कणिकाओं को किस नाम से जाना जाता है, ठीक है। लाल रक्त कणिकाओं को किस नाम से जाना जाता है? चौवन में, ठीक है। लोकेश का आ गया है बी, इरिथ्रोसाइट। लोकेश का बी, बदन का सी, वीरू, राजेश, ठीक है, राकेश का आ गया है, काजल का सही है, अनोखी सही है, चलिए अब बहुत सारे नाम हो गए हैं, ठीक है। हाँ, तो लाल रक्त कणिका की बात कर रहा है, हमने कल ही बताया था आप लोगों को कि जब लाल दिखे तो ध्यान रखना है इरिथ्रो, ठीक है, और यदि श्वेत दिख जाए कहीं पर भी, श्वेत रक्त कणिका की बात करें तो ध्यान रखना है ल्यूको, ठीक है, यदि हरा दिख जाए तो ध्यान रखना है क्लोरो, ठीक है, तो यदि नीला दिख जाए तो ध्यान रखना है साइनो। कुछ वर्ड्स हैं, कुछ ही तो शब्द हैं, इनको हमें याद रखना है, ठीक है। तो यहां पर लाल रक्त कणिका की बात कर रहा था, इरिथ्रोसाइट, श्वेत रक्त कणिका, ल्यूकोसाइट, थ्रोम्बोसाइट किसको कहेंगे? बिंबाणु को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ रहे हैं। हाँ, क्वेश्चन देखिए, आरबीसी में केंद्रक केवल एक पाया जाता है, दो से अधिक अनंत होते हैं, एक भी नहीं होता। आरबीसी में केंद्रकों की संख्या बतानी है कितनी होती है। आरबीसी में जो केंद्रक होते हैं वो कितने होते हैं, फटाफट से बताने हैं हमें। आरबीसी में केंद्रक जो है वो कितने होते हैं? पचपन में, वेरी गुड, ठीक है। सबसे पहले आ गया है लोकेश चौधरी, राजेश, ठीक है, लोकेश प्रजापत, काजल, वीरू, बदन, समर सिंह, राकेश, अनोखी, सभी का है। चलो बहुत सारे नाम हो गए अब, ठीक है। नितिन, नितिन का बहुत लेट आ रहा है कमेंट्स, ठीक है। चलिए तो यहां पर हो गया, आरबीसी के अंदर कोई केंद्रक नहीं होता, ठीक है, क्योंकि ये कैसी कोशिका है? प्रोकैरियोटिक। कैसी होती है? प्रोकैरियोटिक। और जब इस टाइप का क्वेश्चन आए तो ध्यान रखना वो सीधी बात कर रहा है स्तनधारी की, ठीक है, किसकी बात कर रहा है? तो स्तनधारी की ही बात करेगा यहां पर, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, डब्ल्यूबीसी कितने प्रकार की होती है? डब्ल्यूबीसी कितने प्रकार की होती है, फटाफट से बताएं। डब्ल्यूबीसी जो होती है वो कितने प्रकार की होती है? डब्ल्यूबीसी जो है वो कितने प्रकार की होती है, फटाफट से बताना है। डब्ल्यूबीसी कितने प्रकार की होती है? मीना दो प्रकार की, ठीक है। लोकेश बी आंसर आया तीन प्रकार की।
ठीक है, असलम का सी, वीरू का ए, बहुत सारे नाम हो गए अब, ठीक है, खेम सिंह, राकेश, काजल। चलिए, तो डब्ल्यूबीसी जो होती है, ध्यान रहे डब्ल्यूबीसी, ठीक है, दो प्रकार की होती है। एक होती है कणिका में, ठीक है, दूसरी होती है ए कणिका में। कणिका को बोलते हैं हम क्या, ग्रेन्यूल, ठीक है, तो ये हो जाएगी क्या, ग्रेन्यूलो, ग्रेन्यूलो, ग्रेन्यूलोसाइट, ठीक है, ये हो जाएगी क्या, ए ग्रेन्यूलोसाइट, ठीक है। अब जो ग्रेन्यूलोसाइट होती है ये तीन प्रकार की होती है, एसिडोफिल, एसिडोफिल, दूसरी होती है बेसोफिल, बेसोफिल, ठीक है, और न्यूट्रोफिल, न्यूट्रोफिल, तीन प्रकार की होगी। जो एग्रेन्युलोसाइट है ये फिर से दो प्रकार की होगी, एक होगी मोनोसाइट और दूसरी होगी लिम्फोसाइट। लिम्फोसाइट, लिम्फोसाइट फिर दो होगी, एक बी और टी लिम्फोसाइट। मोनोसाइट को कहा जाता है भक्षाणु, भक्षण करने वाले अणु, और ये सबसे बड़ी डब्ल्यूबीसी होती है, ठीक है। तो मोनोसाइट जो होती है वो सबसे बड़ी क्या है, हमारी डब्ल्यूबीसी है, ठीक है, क्लियर यहां पर, ठीक है, क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में ले देंगे नाम, ठीक है। हाँ भाई, योगेश मीणा ने भी क्वेश्चन का आंसर दिया था, ठीक है, ध्यान रखें, इनको ना भूलें, ठीक है। क्या होता है कि क्वेश्चन के जब आंसर, क्वेश्चन जब सामने आता है तो बहुत सारे आंसर आ जाते हैं। फटाफट से बताइए इसका आंसर क्या होगा, ठीक है। मनुष्य में लाल रुधिर कणिकाओं की जो है संख्या, ठीक है, संख्या कितनी होती है लाल रुधिर कणिकाओं की संख्या, फटाफट से बताना है। पहला आंसर आ गया है यहां पर ए, ए गलत है राजेश का। मनुष्य में आरबीसी की संख्या बतानी है, ठीक है। तो यहां पर राइट आंसर जो था वीरू, लोकेश, रवीना, राकेश, ठीक है, संदीप, हाँ अनोखी, बहुत सारे हो गए, ठीक। लगभग क्या होगी, 45 से 55 लाख, ठीक है। राउंड फिगर यदि मैं करूं यहाँ 55 का, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, 60 लाख के समथिंग यहाँ पर क्या हो जाएगी, ठीक है, मनुष्य में लाल रक्त कणिकाएं, ठीक है। और यदि मैं बात करूं डब्ल्यूबीसी की, ठीक है, तो डब्ल्यूबीसी लगभग 8 से दस हजार के आसपास पाई जाती है, ठीक है, 8 से दस हजार, ठीक है। तो ये संख्या में मैं ऊपर वाली संख्या ले लेता हूं, ठीक है, दस हजार की, ठीक है, और यहां पर मैं ले लेता हूं 60 लाख, ठीक है, क्लियर। यहां पर 60 लाख है, यहां पर क्या है, दस हजार, दोनों का मुझे रेशियो निकालना है। ये है डब्ल्यूबीसी और ये है क्या, आरबीसी, ठीक है। रेशियो निकालना है, मैं चार जीरो इधर से काट दूंगा, चार जीरो मैं इधर से काट दूंगा, इधर बचा मेरे पास कितना, 600 अनुपात एक, ठीक है। तो बहुत सारे एग्जाम में कई बार पूछा भी गया है, बहुत सारी जगह पढ़ा भी है, ठीक है, राकेश ने बताया भी है, ठीक है, कि जो रेशियो आएगा वो कितना आएगा, 600 अनुपात एक। तो यहाँ 55 की जगह हम डायरेक्टली राउंड फिगर करके कितना ले ले, 60 लाख, और यहाँ 8 से 10 में से हम किसको ले ले, दस हजार को, ठीक है। तो दस हजार और 60 लाख का यदि हम रेशियो निकालें तो 600 अनुपात एक हमारे पास में आता है, ठीक है। क्लियर हुआ यहाँ पर। नेक्स्ट देखिए, ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, बहुत से एग्जाम में रिपीट हुआ है, ठीक है। लाल रक्त कणिकाओं का जीवन काल होता है, कितने दिनों का जीवन काल होता है लाल रक्त कणिकाओं का? लाल रक्त कणिकाओं का जीवन काल बताना है कितना होता है फटाफट से, ठीक है। Very good, Rajesh Meena, Lokesh Chaudhary, Rakesh, ठीक है, लोकेश प्रजापत, बदन सिंह, खेम सिंह, अब बहुत सारे नाम हो गए, ठीक है। चलिए, तो बहुत सारे नाम आ गए हैं, ठीक है। राइट आंसर क्या है, 120 दिन का होता है आरबीसी का जीवन काल, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है हमारे पास में, देखिए, लाल रुधिर कणिकाओं के निर्माण के लिए, ठीक है, किस अम्ल की आवश्यकता होती है? अमीनो अम्ल, फोलिक अम्ल, साइट्रिक अम्ल या फिर हमारे पास में चाहिए हमको नाइट्रिक अम्ल। कौन सा अम्ल चाहिए यदि हमें क्या बनाना है, ठीक है, लाल रुधिर कणिकाएं, लाल रुधिर कणिकाओं के निर्माण के लिए, ठीक है, कौन से अम्ल की आवश्यकता होती है, फटाफट से बताएं।
ठीक है, राजेश का ए, अनोखी का बी, महेश, लोकेश, बदन सिंह, राकेश, वीरू, समर सिंह, खेम सिंह, मनीष, गौरव, ठीक है, सभी लोगों के आ रहे हैं, लेकिन सभी लोगों के जो हैं मैंने सिर्फ नाम लिए हैं, आंसर सही किसका आया है वो हम बाद में देखेंगे, ठीक है, क्योंकि सब लोग जो है मैक्सिमम है ना तुक्का लगा रहे हैं। लाल रुधिर कणिका आरबीसी फॉर्मेशन, ठीक है, आरबीसी का निर्माण करना है, रक्त का निर्माण करने के लिए, ठीक है, हमें कौन से विटामिन की आवश्यकता होगी, ठीक है, तो vitamin B nine, vitamin B बारह, ठीक है, विटामिन बी सिक्स, ये कुछ विटामिन ऐसे हैं जो हम लोगों को आरबीसी बनाने के लिए चाहिए। विटामिन बी नाइन का जो नाम होता है वो होता है फोलिक अम्ल। क्या होता है? फोलिक अम्ल। खैर आप लोगों ने सुना होगा, देखिए मैं यहां पर बता देता हूं, ठीक है, देखिए यहां पर आप लोगों ने सुना भी है, ठीक है, कोई भी प्रेग्नेंट महिला जो होती है, ठीक है, उसको प्रेग्नेंट महिला को क्या दी जाती है, तो उनको टैबलेट दी जाती है folic, folic acid plus iron, ठीक है, फोलिक एसिड प्लस आयरन, ठीक है। तो ये क्यों दी जाती है, क्योंकि आयरन जो है उसमें क्या है, एफई, ठीक है, एफई और क्या फोलिक एसिड, ये दोनों चीजें यहाँ पर दी जाती है। तो यहाँ पर बात की किसकी, कि कौन सा अम्ल जो है वो आरबीसी निर्माण के लिए उत्तरदायी होता है, तो वो था कौन सा, फोलिक एसिड, ठीक है, क्लियर यहाँ पर। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन यहाँ पर दे रखा है, लाल रुधिर कणिकाओं में कौन सा प्रोटीन जो है वो पाया जाता है, ठीक है, यहाँ पर दे रखा है नाइसिन, ठीक है, लाइसिन, ग्लोबुलिन या फिर पैक्टिन। लाल रुधिर कणिकाओं के अंदर कौन सा जो है प्रोटीन यहां पर पाया जाता है, ठीक है, लाल रुधिर कणिकाओं में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? राकेश कुमार मीणा सबसे पहले आंसर आया है, ठीक है, लोकेश का, नितिन का, ठीक है, वीरू, सलेंदर, बदन सिंह, सीमा, अनोखी, सिंभू, अजय, सीमा, वेरी गुड, सभी का आ गया है, ठीक है। तो कौन सा पाया जाता है? एल्बुमिन, ठीक है, तो राइट आंसर हो जाएगा सही इसका, ठीक है। नेक्स्ट बढ़े आगे, हाँ, तो यहां पर बताइए फटाफट से, हीमोग्लोबिन में कौन सा तत्व पाया जाता है? फेरस, आयरन, लोहा, सभी। हीमोग्लोबिन में कौन सा तत्व पाया जाता है, फटाफट से बताना है, सॉरी हीमोग्लोबिन में कौन सा तत्व पाया जाता है, फटाफट से बताना है यहाँ पर, ठीक है।
सेवेंटी वन में सबसे पहले राजेश, वेरी गुड डी, ठीक है, लोकेश, काजल, सीमा, अजय, लोकेश, बदन सिंभू, ठीक है, हरिनिवास, लोकेश, समर सिंह, चलिए काफी सारे नाम आ गए हैं हम, ठीक है। गौरव ने भी अब की बार देखिए थोड़ा सा लेट हो जाते हैं कुछ बच्चे, नाम सभी का आता है, ठीक है। हरिशंकर, ठीक है, बिना किसी आंसर के भेज रहे हैं, ठीक है, हाँ आंसर भेजते रहे सभी, ठीक है। सी सभी फेरस भी है, आयरन भी है, लोहा भी है। क्वेश्चन इसलिए लिया गया है क्योंकि हीमोग्लोबिन में क्या पाया जाता है, बच्चा रटके जाता है, या तो लोहा या आयरन या फेरस, उसको कोई सा ना कोई सा पहले मिलेगा और वो पहला ही टिक कर देगा, पीछे तक नहीं जाएगा। तो ऐसे में भी ऐसा नहीं करना है, ठीक है। तो ये गलतियां वहां पर बचा के रखनी है एग्जाम में। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, हीमोग्लोबिन का रंग कैसा होता है? सब लोग जानते हैं हीमोग्लोबिन का रंग बैंगनी होता है। इस क्वेश्चन पे बात नहीं करेंगे हम, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, हम्म यहां पर बात करेंगे क्वेश्चन की कि लाल रुधिर जो है, ठीक है, रुधिर का लाल रंग जो है वो किसके कारण होता है? हीमोग्लोबिन, ऑक्सीहीमोग्लोबिन, प्लाज्मा या कोई नहीं? फटाफट से बताएं, ठीक है। रुधिर का लाल रंग जो है वो किसके कारण होता है? रुधिर का लाल रंग, वेरी गुड, लोकेश, वीरू, राजेश, गुड्डू मीणा, योगेश, काजल, ठीक है, वेरी गुड, सभी के आ गए हैं, ठीक है। किसके कारण होता है? ऑक्सी हीमोग्लोबिन के कारण। किसके कारण होता है? ऑक्सी हीमोग्लोबिन, क्योंकि हीमोग्लोबिन तो खुद बेचारा बैंगनी था, ठीक है, हम लोगों ने अभी देख लिया था। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, हाँ यहां पर देखिए क्वेश्चन, भ्रूणावस्था में लाल रुधिर कणिकाओं का निर्माण कहां पर होता है? ठीक है, अस्थि मज्जा में, प्लीहा व यकृत में, ठीक है, यकृत में या फेफड़ों में, ठीक है। तो यहां पर भ्रूणावस्था में हम लोगों ने बात की थी, ठीक है, कि एक प्लीहा यकृत के अलावा प्लेसेंटा में भी होता है, ठीक है, प्लेसेंटा, ठीक है, तो प्लेसेंटा के अंदर भी होता है यदि पूछ लिया जाए तो, ठीक है। प्लीहा में भी रुधिर का निर्माण होता है, कब होता है? भ्रूणावस्था में, ठीक है। वैसे प्लीहा को क्या बोला जाता है? आरबीसी का कब्रिस्तान, ठीक है। लेकिन ये आरबीसी का जो कब्रिस्तान है वो भी आरबीसी का निर्माण करता है, लेकिन कब करता है? भ्रूणावस्था में करता है। इस बात का ध्यान रखना, ठीक है, क्लियर। चलिए नेक्स्ट बात करें, यहां पर बात कर रहे हैं, क्वेश्चन है कि वयस्क अवस्था में रुधिर का निर्माण कहां पर होता है? हृदय में, फेफड़े में, अस्थिमज्जा में, मेरुरज्जु में। बड़ा ही सिंपल सा क्वेश्चन है ये तो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 65, सबसे पहले लोकेश चौधरी का आया है सी, अस्थि मज्जा। उसके बाद राकेश, बदन, वीरू, लोकेश, राकेश, अनोखी, नितिन, खेम, बदन, बहुत सारे नाम हो गए हैं अब, ठीक है। तो कहां पर बनेगा? अस्थि मज्जा में, ठीक है। कहां पर बनेगा? अस्थि मज्जा में, वयस्क के अंदर, ठीक है। अच्छा चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं। हाँ, हीमोग्लोबिन का जो है वो मेन कार्य क्या है? हीमोग्लोबिन का मुख्य कार्य क्या है? ठीक है, भोजन का परिवहन, एंटीबॉडी का परिवहन, ऑक्सीजन का परिवहन या इनमें से कोई नहीं। बताइए हीमोग्लोबिन का जो है मुख्य कार्य क्या है? हीमोग्लोबिन का मुख्य कार्य क्या है? फटाफट से बताना है। छियासठ में सी, राजेश का, योगेश का, ठीक है, लोकेश का, सभी का आ गया है। राकेश, लोकेश, बदन, वीरू, महेश, सभी का आ गया है। ये ऑक्सीजन का परिवहन करता है और हीमोग्लोबिन का एक अणु चार O2 के अणुओं के साथ जुड़ता है, ठीक है। चार किसके साथ में जुड़ेगा? ऑक्सीजन के अणुओं के साथ में जुड़ता है, ठीक है। नेक्स्ट है, लाल रुधिर कणिकाओं की कमी से जो रोग होता है वो क्या कहलाता है? ठीक है, ब्लड कैंसर, एनीमिया, हीमोफीलिया या वर्णांधता, ठीक है। लाल रुधिर कणिकाओं की कमी से जो रोग होता है, ठीक है, वो कौन सा होता है? आरबीसी की कमी से जो रोग होता है वो कौन सा होता है, ये हमें बताना है, ठीक है। 67 के अंदर सबसे पहले योगेश, लोकेश, राकेश, लोकेश, ठीक है, अनोखी, बदन, लोकेश, प्रजापत, सीमा, गौरव, सभी का आ गया है, ठीक है। तो यहां पर जो रोग होगा वो कौन सा होगा? एनीमिया, ठीक है। लाल रक्त कणिकाओं की कमी होना क्या कहलाता है? एनीमिया नामक रोग कहलाता है, ठीक है। तो एनीमिया में क्या होता है? आरबीसी की कमी हो जाती है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन हम सब लोग जानते हैं, ठीक है। लाल रक्त कणिकाओं का रासायनिक नाम क्या है? तो इनको इरिथ्रोसाइट के नाम से जानते हैं, ठीक है। किस नाम से जानते हैं? इरिथ्रोसाइट के नाम से जानते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्योंकि ये हम कर चुके हैं अच्छी तरीके से। हाँ, ये क्वेश्चन बताना है, ये बताना है कि डब्ल्यूबीसी जो है, श्वेत रक्त कणिका डब्ल्यूबीसी, इनको किस नाम से जाना जाता है? ठीक है, डब्ल्यूबीसी को किस नाम से जाना जाता है? 69 नंबर क्वेश्चन है, डब्ल्यूबीसी को किस नाम से जाना जाता है? 69 में, ठीक है, सबसे पहला जो आंसर था वो था वीरू का, उसके बाद में, ठीक है, श्रीनिवास का, राजेश का, लोकेश का, ठीक है। चलिए, तो यहां पर किस नाम से जाना जाता है? तो ल्यूकोसाइट के नाम से जाना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। क्वेश्चन है कि शरीर में डब्ल्यूबीसी की संख्या का बढ़ना क्या कहलाता है? ठीक है, शरीर में डब्ल्यूबीसी की संख्या यदि बढ़ रही है, ठीक है, तो उसको किस नाम से जाना जाता है? ठीक है, डब्ल्यूबीसी की संख्या का बढ़ना किस नाम से जाना जाता है? अरक्तता, हीमोफीलिया, ल्यूकोसाइटोसिस या फिर थैलेसीमिया। फटाफट से बताना है सत्रहवां क्वेश्चन, ठीक है। सबसे पहले लोकेश का आया है सी, उसके बाद वीरू का, लोकेश प्रजापत का, राजेश का, ठीक है, बदन का, ठीक है, करीना का भी आ गया, अनोखी मीना, ठीक है, चलिए सही, ठीक है। तो शरीर में डब्ल्यूबीसी की संख्या का बढ़ना ल्यूकोसाइटोसिस या ल्यूकोसाइटोसिस कहलाता है, ठीक है। और यदि हम यहां पर बात करें डब्ल्यूबीसी का विस्फोट हो जाना, ठीक है, विस्फोट या भयंकर तरीके से बढ़ना, ठीक है, वो कहलाता है क्या? रक्त कैंसर। क्या कहलाता है? रक्त कैंसर। और रक्त कैंसर को हम लोग क्या बोलते हैं? ल्यूकेमिया, ठीक है, क्या बोलते हैं? ल्यूकेमिया। ल्यूकेमिया का मतलब होता है डब्ल्यूबीसी की संख्या का विस्फोटक रूप से बढ़ना, ठीक है। तो डब्ल्यूबीसी का यदि विस्फोटक रूप से बढ़ जाना हो जाता है, ठीक है, बढ़ जाती है, तो ये रक्त कैंसर कहलाती है और इसी को कहते हैं हम क्या? ल्यूकेमिया कहते हैं, ठीक है। और ये कह रहा है कि डब्ल्यूबीसी की संख्या का नॉर्मल रूप से जब संख्या में क्या होना, वृद्धि होना, तो ये क्या कहलाएगा? ल्यूकोसाइटोसिस, ठीक है, ल्यूकोसाइटोसिस, ठीक है, नॉर्मल तरीके से बढ़ना। यदि ये कह दे कि नष्ट होना, तो नष्ट होना क्या कहलाएगा? तो ये कहलाएगा ल्यूको, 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 ठीक है। यहां पर हम बात करेंगे तो ध्यान रखना, नष्ट होने की बात करें तो नष्ट होना का मतलब क्या होता है? लाइसो, ठीक है, तो लाइसिस, ल्यूकोलाइसिस, ल्यूकोलाइसिस का मतलब हो जाएगा क्या? डब्ल्यूबीसी का कम हो जाना या नष्ट हो जाना, ठीक है, तो ये ध्यान रखना है। ऐसे ही यदि आरबीसी की संख्या का कम होना पूछे, ठीक है, तो इरिथ्रो इरिथ्रोलाइसिस ध्यान में रखना है, ठीक है, या हम हीमोलाइसिस भी कह सकते हैं, ठीक है। आरबीसी की संख्या का कम होना हीमोलाइसिस में भी आता है, ठीक है, हीमोलाइसिस भी कहलाता है, ठीक है। तो ये चीजें हम लोगों को ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन देखिए, ब्लड कैंसर कहलाता है, अभी अभी हम लोगों ने बात की है, ब्लड कैंसर क्या कहलाता है? तो ब्लड कैंसर किसको कहेंगे? ल्यूकेमिया को कहेंगे, ठीक है। तो ब्लड कैंसर किसको कहा जाता है? ल्यूकेमिया को कहा जाता है, ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो यहां पर दिया गया है कि निम्न में से कौन श्वेत रक्त कणिकाएं एंटीबॉडी बनाने में का कार्य करती है? लिम्फोसाइट, मोनोसाइट, न्यूट्रोफिल, बेसोफिल, ठीक है। कौन सी ऐसी श्वेत रक्त कणिकाएं होती हैं जो एंटीबॉडी बनाने का काम करती है? ठीक है, फटाफट से बताना है। क्वेश्चन नंबर 72, सबसे पहले बदन मीना का आया है ए आंसर, लिम्फोसाइट के द्वारा होता है। उसके बाद राजेश, योगेश, रीना, रवीना, ठीक है, वीरू, संदीप, गौरव, लोकेश, ठीक है, सीमा, अजय, अनोखी, नितिन, सभी का आ गया है, करीना। लिम्फोसाइट कोशिकाएं जो होती हैं वो एंटीबॉडी बनाने का काम करती है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, क्वेश्चन यहां पर है कि निम्न में से भक्षाणु है, भक्षाणु कौन है? इओसिनोफिल्स, ठीक है, बेसोफिल्स, मोनोसाइट, लिम्फोसाइट। इओसिनोफिल्स का ही नाम होता है एसिडोफिल, एसिडोफिल, ठीक है। इओसिनोफिल का ही नाम क्या है? एसिडोफिल होता है, ठीक है। सबसे पहले आया है राजेश कुमार का, ठीक है, बी, बेसोफिल भक्षाणु को। लोकेश का सी, लोकेश प्रजापत का डी, महावीर का डी, ठीक है। देखिए यहां पर जो है किसी का भी राइट आंसर नहीं आया है, ठीक है, शुरू से लेकर लास्ट तक अभी तक किसी का राइट आंसर नहीं। भक्षाणु किसको कहा जाता है? तो हमने अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि मोनोसाइट जो होती है वो सबसे बड़ी श्वेत रक्त कणिका होती है, सबसे बड़ी श्वेत रक्त कणिका होती है, ठीक है। और इसी को कहते हैं क्या? भक्षाणु। कौन सी को कहते हैं? मोनोसाइट को कहते हैं, ठीक है।
किसको कहेंगे हम? मोनोसाइट को कहेंगे, ठीक है? क्योंकि ये तो हमने थोड़ी देर पहले ही समझाया था और इसमें भी प्रॉब्लम आई है, ठीक है? देखिए क्वेश्चन देखिए, रुधिर बिंबाणु कहलाते हैं, ठीक है? मोनोसाइट, थ्रोम्बोसाइट, ल्यूकोसाइट, इरिथ्रोसाइट। रुधिर बिंबाणु, बिंबाणु को ही हम कहते हैं पट्टिकाणु, ठीक है? पट्टिकाणु, बिंबाणु को ही कहते हैं पट्टिकाणु, इन्हीं को कहा जाता है प्लेटलेट्स, ठीक है? सबसे पहले आया है वीरू का, लोकेश का, काजल का, बदन का, सीमा का, ठीक है, सभी का आंसर आया है, लेकिन राइट आंसर जो है बिंबाणु प्लेटलेट्स, प्लेटलेट्स को कहा जाता है थ्रोम्बोसाइट, बी इसका राइट आंसर है, ठीक है? राइट आंसर है बी सभी का, ठीक है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से आरबीसी का कब्रिस्तान, अभी थोड़ी देर पहले बताया था हम लोगों ने, आरबीसी का कब्रिस्तान किसको कहा जाता है? फटाफट से बताना है, आरबीसी का जो कब्रिस्तान है वो किसको कहा जाता है? आरबीसी का कब्रिस्तान किसको कहते हैं? वेरी गुड, सभी का राइट आंसर आया है। सबसे पहले वीरू, लोकेश, राकेश, ठीक है, लोकेश प्रजापत, रिंकू, समर, योगेश, काजल, ठीक है। तो किसको कहा जाता है? प्लीहा को कहा जाता है, ठीक है। आरबीसी का कब्रिस्तान किसको कहा जाता है? प्लीहा को कहा जाता है, ठीक है। यदि क्वेश्चन ये आ जाता कि रक्त बैंक किसको कहा जाता है, तो रक्त बैंक भी प्लीहा को कहा जाता है। निम्न में से किसके कारण रक्त का थक्का नहीं बनता? रक्त का थक्का कौन नहीं बनने देता? ठीक है, रक्त का थक्का कौन नहीं बनने देता यह हमें बताना है, ठीक है, कि रक्त का थक्का जो है वो कौन नहीं बनने देता है, ठीक है। सबसे पहले लोकेश, रिंकू, लोकेश प्रजापत, योगेश, हरिशंकर, अनोखी देवी, वीरू, पूरण, ठीक है, काजल मीना, ठीक है, सही है। तो यहां पर कौन आएगा? हिपेरिन जो है वो रक्त का थक्का नहीं बनने देता है, ठीक है। बात करें आगे, भोजन का परिवहन जो है वो किसके द्वारा होता है? भोजन का परिवहन किसके द्वारा होता है? आरबीसी, लसिका, प्लीहा या फिर श्लेष्मा। भोजन का परिवहन कौन करता है यह हमें बताना है कि भोजन का जो परिवहन है वो किसके द्वारा किया जाता है? भोजन का परिवहन किसके द्वारा किया जाता है?
ठीक है, वेरी गुड। भोजन का परिवहन किसके द्वारा किया जाता है? क्वेश्चन नंबर सतहत्तर। सबसे पहला राइट आंसर बताने वाले का नाम मैं यहाँ पर बताऊंगा, लेकिन अभी तक राइट आंसर किसी का भी नहीं आया है। भोजन का परिवहन पूछा है, ना कि ऑक्सीजन का, ठीक है। किसका परिवहन पूछा है? भोजन का परिवहन। भोजन का परिवहन किसके द्वारा होता है? ठीक है, तो भोजन आरबीसी के द्वारा तो जाएगा नहीं, ठीक है। आरबीसी को हटा करके बाकी सारा हिस्सा क्या कहलाता है? लसिका, ठीक है। तो आरबीसी रहित जो ब्लड होता है उसको क्या कहते हैं हम? लसिका कहते हैं, ठीक है, रहित ब्लड, ठीक है। तो बाकी हिस्से में जा सकता है कौन? भोजन, ठीक है। तो यहां पर राइट आंसर क्या आएगा? लसिका आएगा, ना कि हमारे पास कौन आएगा, ठीक है, आरबीसी आएगा। आरबीसी का काम सिर्फ ऑक्सीजन का परिवहन करना है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, रुधिर के किस भाग में प्रतिरक्षी, प्रतिरक्षी किसको कहा जाता है? तो ये कहा जाता है किसको? एंटीबॉडी को, ठीक है। किसको कहा जाता है? एंटीबॉडी को कहा जाता है, ठीक है। प्रतिरक्षी किसको कहा जाता है? एंटीबॉडी को। तो एंटीबॉडी जो है वो कहां पर पाई जाती है ये हमें बताना है, ठीक है। एंटीबॉडी कहां पाई जाती है? यहां पर ऑप्शन में प्लीहा डाला हुआ है, ठीक है। ऑप्शन में यहां पर सारे जो हैं किस भाग में पाई जाती है, ठीक है, एंटीबॉडी। एंटीबॉडी एक्चुअल में पाई जाती है कहां पर? तो ये पाई जाती है रक्त प्लाज्मा में। कहां पाई जाती है? रक्त प्लाज्मा के अंदर पाई जाती है, ठीक है। ऑप्शन यहां पर जो है वो कुछ अलग थे, तो वैसे श्वेत रक्त कणिका बनाती है, ठीक है, तो बनाती है तो कुछ मात्रा यहां पर भी मिलेगी। जब रक्त प्लाज्मा ऑप्शन में नहीं है तो फिर हमें क्या करके आना है, ठीक है, तो हमें करके आना है क्या? श्वेत रक्त कणिका, ठीक है। यहां पर क्या था? यहां पर हमारे पास में रक्त प्लाज्मा नहीं दिया हुआ था, ठीक है, तो हम राइट आंसर क्या करके आएंगे? श्वेत रक्त कणिका करके आएंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, यहां पर क्वेश्चन है कि जो प्रतिजन होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं। प्रतिजन का मतलब यहां पर है कि जो एंटीजन है हमारे पास वो कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है। एंटीजन के टाइप बताने हैं, ठीक है। तो हमारे ब्लड में एंटीजन जो है वो कौन-कौन से होते हैं भाई?
एक होता है एंटीजन ए और दूसरा होता है क्या, एंटीजन बी, ठीक है, एंटीजन ए और एंटीजन बी, ठीक है। सबसे पहले आया है राजेश का, फिर वीरू का, लोकेश का, अजय का, लोकेश प्रजापति, गौरव, ठीक है, रवीना, सभी का आ गया है कि दो प्रकार का होता है, एक होता है ए और एक होता है क्या, बी। तो ये दो प्रकार का हमारा क्या पाया जाता है, एंटीजन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है कि रुधिर में अभिश्लेषण कब हो, कब होगा जब रुधिर में एक साथ, मतलब ये कह रहा है कि रक्त का जो थक्का है वो कब बनेगा, ठीक है। एंटीजन ए तथा एंटीबॉडी हो, एंटीजन ए एंटीबॉडी ए हो, एंटीजन बी एंटीबॉडी ए हो, एंटीजन बी, ठीक है, और एंटीबॉडी बी हो। तो पहला दूसरा सही है, दूसरा तीसरा सही है, तीसरा चौथा सही है, दूसरा चौथा सही है, ठीक है। तो यहां पर हमें बताना है कि कौन सा जो है आंसर यहां पर सही होगा, ठीक है। बताइए रक्त का थक्का कब बनेगा, ठीक है, जब क्या-क्या चीज आपस में मिल जाएंगी, ठीक है। सबसे पहला राइट आंसर जो है लोकेश प्रजापत का है यहाँ पर, उसके बाद वीरू का है, उसके बाद फिर से लोकेश प्रजापत ने ही दिया है। चलिए देखिए, रक्त का थक्का तब बनता है जब एंटीजन एंटीबॉडी एक ही प्रकार के हों, ठीक है, एंटीजन और एंटीबॉडी दोनों, ठीक है, एंटीबॉडी दोनों, ठीक है, दोनों क्या हो, एक जैसे। तो दोनों एक जैसे कहाँ है, antigen A antibody A, antigen B antibody B, तो दोनों एक जैसे दो और चार में है, तो राइट आंसर हो जाएगा यहां पर द, ठीक है, राइट आंसर होगा चार, ठीक है, द इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट बढ़े, क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है कि रुधिर वर्ग ए बी ओ की खोज किसने की थी? विलियम्स हार्वे ने, होवेल ने, डिकोस्टेले ने या फिर कार्ल लैंडस्टीनर ने, ठीक है। रुधिर वर्ग ए बी और ओ की खोज किसने की थी? रुधिर वर्ग ए बी और ओ की खोज किसने की थी? रुधिर वर्ग ए बी और ओ की खोज जो है वो किसने की थी, ये हमें बताना है, ठीक है।
रुधिर वर्ग ए बी और ओ की खोज, वेरी गुड, ठीक है। सबसे पहला राइट आंसर था राजेश, नितिन, ठीक है, हरिशंकर। हाँ, कॉर्ल लैंडस्टीनर ने की थी। किसने की थी? कॉर्ल लैंडस्टीनर ने, ठीक है। कब की थी? सन 1900 में, ठीक है। कब की थी? सन 1900 में की थी, ठीक है। नेक्स्ट बात करें हम, देखिए यहां पर क्वेश्चन को थोड़ा सा हम चेंज कर रहे हैं। यहां पर दिया गया है रुधिर वर्ग ओ, ठीक है, तो इसको यहां पर चेंज करके मैं लिख रहा हूं रुधिर वर्ग ए बी, ठीक है। रुधिर वर्ग ए बी की खोज किसने की? क्योंकि ओ तो हमने पहले पढ़ लिया, ठीक है, तो यहां पर बताना है रुधिर वर्ग ए बी की खोज किसने की है, ठीक है। रुधिर वर्ग ए बी की खोज किसने की? बयासी, लोकेश समर सिंह, लोकेश प्रजापति, ठीक है, वीरू, राजेश, चलिए फटाफट से बताएं, अजय। देखो रुधिर वर्ग ए बी की जो खोज थी वो की थी डी कोस्टले और स्ट्रूली ने, ठीक है। किसने की थी? डी कोस्टले व स्ट्रूली ने की थी रुधिर वर्ग ए बी की खोज, ठीक है। और ए बी और ए बी, ए बी और ओ की जो खोज थी वो की थी किसने? कॉर्ल लैंडस्टीनर ने, ठीक है। ये ध्यान रखना है हम लोगों को। नेक्स्ट आगे बढ़े, देखिए क्वेश्चन यहां पर है कि ए वर्ग वाला व्यक्ति किससे रुधिर ले सकता है? ब्लड ग्रुप क्या है? ब्लड ग्रुप ए है, ठीक है, किसी व्यक्ति का, तो वो किससे ब्लड ले सकता है ये हमें बताना है, ठीक है। कि यदि किसी व्यक्ति का ब्लड ग्रुप क्या है, ए है, तो वह ब्लड किससे ले सकता है, ठीक है, वह किससे अपना ब्लड ले सकता है, ठीक है। तो सबसे पहले राजेश कुमार मीणा, समर सिंह, रिंकू का आंसर गलत है, लोकेश का भी गलत है, ठीक है, महावीर का सही है, रवीना का सही है, ठीक है, अनोखी, बहुत सारे आ गए अब आंसर। ए ब्लड ग्रुप वाला क्या करेगा? ए से ब्लड लेगा और किससे लेगा? ओ से, ठीक है। तो राइट आंसर क्या होगा? से। ए और ओ दोनों से ये क्या कर सकता है? ब्लड ले सकता है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन यहां पर है कि ए समूह वाला किसको ब्लड दे सकता है, ठीक है, ए समूह वाला किसको ब्लड दे सकता है, ठीक है। इस बार ब्लड देने की बात है कि ब्लड जो है वो किसको दे पाएगा, ठीक है। फटाफट से बताना है कि ए ब्लड ग्रुप जो है, ए ब्लड ग्रुप वाला व्यक्ति किसको ब्लड दे सकता है, ठीक है। लोकेश का आया है ए को, राजेश का डी, वेरी गुड, हम्म हरिशंकर का आ गया है, मनीष का, राकेश, अनोखी, सभी का आ गया है आगे, ठीक है। किस किस को दे पाएगा? ए तथा ए बी को, इन दोनों को ये ब्लड दे सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर जल्दबाजी में आंसर ना करें, ठीक है। ए के अलावा ए बी को भी ये ब्लड दे पाता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, क्वेश्चन है बी रक्त समूह किसी व्यक्ति का है तो उसमें प्रतिजन कौन सा पाया जाता है, ठीक है। ब्लड ग्रुप बी वाले में प्रतिजन कौन सा पाया जाता है, ठीक है, कौन सा एंटीजन यहां पर पाया जाता है, फटाफट से बताना है कि ब्लड ग्रुप कौन सा है बी, तो इसमें कौन सा एंटीजन पाया जाता है। वेरी गुड, देखिए बी जो हमारे पास में ब्लड ग्रुप है इसमें कौन सा मिलेगा, बी एंटीजन मिलेगा, ठीक है, क्योंकि रुधिर वर्ग का जो निर्धारण होता है वो एंटीजन के आधार पर ही होता है, ठीक है, इसलिए इसका आंसर क्या आ जाएगा, सी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, क्वेश्चन है एबी समूह के रुधिर में कौन सा प्रतिजन पाया जाता है। एबी समूह है किसी का ब्लड ग्रुप एबी, तो उसमें कौन सा प्रतिजन पाया जाता है, ठीक है, सॉरी प्रतिरक्षी पाया जाता है, एंटीबॉडी की बात कर रहा है, ठीक है, कौन सा एंटीबॉडी पाया जाता है। छियासी क्वेश्चन नंबर, ठीक है, सी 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 लोकेश, योगेश, गौरव, वीरू, राजेश, नितिन, नितिन सिर्फ मजे ले रहा है बैठा बैठा क्लास में, ठीक है, राकेश, पूरण, ठीक है, योगेश मीणा, भूप सिंह, काफी सारे बच्चों का आया है, ठीक है। कौन सा एंटीबॉडी होता है, रक्त समूह क्या है, एबी, एबी रक्त समूह में एंटीजन कौन सा होगा, तो एंटीजन होगा एबी, और जब एंटीजन होता है तो यहां पर एंटीबॉडी नहीं होता, ठीक है, तो यहां पर आएगा इनमें से कोई नहीं, यहां पर कोई सा भी एंटीबॉडी नहीं होता है किसके अंदर, एबी रक्त समूह में, इसलिए इसको कहा जाता है सर्वग्राही। क्या कहा जाता है, सर्वग्राही कहा जाता है। किसको, एबी समूह को, क्योंकि इसके अंदर कोई भी एंटीजन नहीं पाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है, देखिए यहाँ पर क्वेश्चन मिस्टेक है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यहाँ पर ब्लड ग्रुप जो है कोई सब दिया नहीं गया था। हाँ, यहाँ पर देखिए क्वेश्चन है कौन सा रक्त समूह जो है वो सर्वग्राही है, ठीक है। A positive, B positive, A B positive या फिर ओ पॉजिटिव। कौन सा ब्लड ग्रुप जो है वो सर्वग्राही है यहाँ पर, ठीक है। कौन सा ब्लड ग्रुप यहाँ पर सर्वग्राही है, ठीक है। और आपसे बताना है कि कौन सा ब्लड ग्रुप जो है वो सर्वग्राही है, कौन सा ब्लड ग्रुप सर्वग्राही है, ठीक है। वेरी गुड, सभी का राइट आंसर आ रहा है, ठीक है। तो ए बी पॉजिटिव जो होता है वो क्या होता है, सर्वग्राही। ए बी नेगेटिव यदि दे तो वो सर्वग्राही नहीं है, ठीक है। सर्वग्राही कौन है, ए बी पॉजिटिव है, ठीक है। नेक्स्ट की बात करें हम, देखिए यहाँ पर दे रखा है कौन सा रक्त समूह सर्वदाता है, ठीक है। A negative, B negative, A B negative या ओ नेगेटिव। सर्वदाता ब्लड ग्रुप बताना है इसमें, ठीक है। सर्वदाता ब्लड ग्रुप कौन सा है फटाफट से बताना है, सर्वदाता ब्लड ग्रुप। वेरी गुड, सबसे पहले वीरू का आया है, ठीक है। उसके बाद राकेश का, लोकेश का, लोकेश प्रजापति का, काजल का, रवीना का, ठीक है, अर्जुन, अनोखी, महावीर, ठीक है, बहुत सारे नाम हो गए हम, ठीक है। हाँ, तो कौन सा ओ नेगेटिव जो ब्लड ग्रुप होता है उसको कहा जाता है सर्वदाता, ठीक है। ये सभी को ब्लड दे सकता है, ठीक है। नेक्स्ट है, क्वेश्चन में दिया गया है कि ओ समूह वाला व्यक्ति जो है किससे रुधिर ले सकता है, ठीक है। ओ समूह वाला व्यक्ति जो है वो किससे रुधिर ले सकता है। जिस व्यक्ति का ब्लड ग्रुप कौन सा है, ओ है, वह किससे रुधिर ले सकता है, फटाफट से बताना है, ठीक है। ओ ब्लड ग्रुप वाला व्यक्ति जो है वो किससे रुधिर ले सकता है। वेरी गुड, नब्बे वाला जो क्वेश्चन है उसमें सभी का आंसर आ रहा है, योगेश, लोकेश, राकेश, काजल, ठीक है, सभी का आ गया, ठीक है। ओ वाले से ही ले पाएगा ओ वाला, ठीक है, और किसी से ब्लड नहीं ले पाता है, ठीक है। तो डी इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन यहाँ पर दे रखा है कि किसी रुधिर समूह, किसी रुधिर समूह को नेगेटिव तथा पॉजिटिव में किस आधार पर विभाजित किया जाता है? प्रतिरक्षी, प्रतिजन, आरएच कारक या प्लाज्मा। किसी व्यक्ति का ब्लड ग्रुप नेगेटिव है या पॉजिटिव, ये किसके आधार पर निर्धारित किया जाता है? ठीक है, 91 में सबसे पहला आंसर आया था लोकेश चौधरी का, उसके बाद वीरू का, काजल का, ठीक है, उसके बाद में रवीना का, लोकेश प्रजापत का, ठीक है, वेरी गुड। देखिए आरएच कारक के आधार पर डिसाइड किया जाता है कि यदि आरएच कारक उपस्थित है तो ब्लड ग्रुप कैसा होगा? पॉजिटिव। आरएच कारक अनुपस्थित है तो कैसा होगा? नेगेटिव ब्लड ग्रुप होता है, ठीक है। आरएच कारक की खोज किसने की? आरएच कारक की जो खोज थी वो किसने की? फटाफट से बताना है कि आरएच कारक की जो खोज थी वो किसने की थी? आरएच कारक की खोज किसने की थी? आरएच कारक की खोज किसने की थी? फटाफट से बताना है हम लोगों को, ठीक है। आरएच कारक की खोजकर्ता सबसे पहले लोकेश का, समर सिंह का, ठीक है, लोकेश, अजय, काजल, वीरू, पूरण, रवीना, ठीक है, श्रीमन। देखिए तो ये लैंडस्टीनर और वीनर दोनों ने मिलकर के की थी आरएच कारक की खोज, ठीक है। किसमें की थी? तो मकाका रहीसस बंदर में, ठीक है, रहीसस बंदर था एक, ठीक है, रहीसस जो बंदर था उसके अंदर की थी। तो रहीसस का क्या आर एच इन्होंने ले लिया, ठीक है, तो आर एच उसी के नाम पर रखा गया। अब आर एच जिसमें था उसको पॉजिटिव और जिसमें नहीं था उसको नेगेटिव कहा गया, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, आर एच जो था, आर एच कारक जो है उसकी खोज किस जंतु में की गई? तो मकाका रिहेसस जो था वो क्या था? मकाका रिहेसस एक प्रकार का क्या था? बंदर था, ठीक है, जिसके अंदर इसकी खोज की गई थी, ठीक है। ये हमने अभी अभी बात कर ली थी, मकाका रिहेसस क्या था? बंदर था, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, क्वेश्चन में दे रखा है कि प्रतिजन एक ऐसा पदार्थ होता है जो शरीर के ताप को कम करता है, हानिकारक जीवाणुओं को नष्ट करता है, प्रतिरक्षी का निर्माण करता है, प्रतिरक्षी की कार्य क्षमता को बढ़ाने का कार्य करता है, ठीक है। तो बताइए प्रतिजन जो है वो क्या काम करता है? प्रतिजन जो है वो क्या कार्य करता है, ठीक है। मनीषा ने बंदर बैठा दिए चार, ठीक है, प्रतिजन का कार्य क्या है? ध्यान रहे, एंटीजन या प्रतिजन क्या करते हैं, तो ये एंटीबॉडी की कार्य क्षमता को बढ़ाने का काम करते हैं। ठीक है, तो डी इसका क्या हो जाएगा राइट आंसर, कि ये जो है ये प्रतिरक्षी की कार्य क्षमता को बढ़ाने का क्या करते हैं, ठीक है, कार्य करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन दे रखा है कि आरएच कारक के अनुसार कौन सी जोड़ी, ठीक है, विवाह के लिए उपयुक्त नहीं है। कौन सी जोड़ी ऐसी है जो विवाह के लिए उपयुक्त नहीं है, ठीक है, ये हमें बतानी है कि कौन सी जोड़ी के व्यक्ति जो है वो यहाँ पर विवाह करने योग्य नहीं है। ठीक है, पहला दे रखा है आर एच नेगेटिव पुरुष, आर एच नेगेटिव महिला, दूसरा है आर एच पॉजिटिव पुरुष, आर एच नेगेटिव महिला, नेक्स्ट है आर एच पॉजिटिव पुरुष, आर एच नेगेटिव महिला, सॉरी आर एच पॉजिटिव महिला, नेक्स्ट है आर एच नेगेटिव पुरुष और आर एच यहां पर नेगेटिव कर लेना या यहां पर पॉजिटिव पॉजिटिव कर लेना। ठीक है, तो यहां पर यदि हम बात करें तो कौन सा जोड़ा जो है विवाह नहीं कर सकता, उसमें पुरुष कैसा होना चाहिए, पॉजिटिव, और महिला कैसी होनी चाहिए, नेगेटिव। ठीक है, ये यदि विवाह करते हैं तो पहला बच्चा तो हो जाता है, लेकिन उसके बाद के जो बच्चे हैं वो एंटीबॉडी बनने के कारण गर्भ में नष्ट हो जाते हैं, जिसको हम कहते हैं इरिथ्रो, इरिथ्रोब्लास्टोसिस, ब्लास्टोसिस फिटेलिस, इरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटेलिस। ठीक है, किस नाम से जाना जाता है, इरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटेलिस। इसको हिंदी में कहा जाता है गर्भ रक्ताणु कोरक्ता, गर्भ रक्ताणु कोरक्ता, इरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटेलिस के नाम से इसको जाना जाता है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन में आए, यहां पर दिया गया है कि यदि पिता का रक्त समूह ए बी व माता का रक्त समूह बी हो तो बच्चे में कौन सा रक्त समूह नहीं होगा। ठीक है, यदि किसी व्यक्ति का रक्त समूह क्या है, पिता का रक्त समूह क्या है ए बी और माता का रक्त समूह बी है, तो बच्चे में कौन सा रक्त समूह नहीं होगा। ठीक है, हाँ योगेश कह रहा है कि सर इसमें टीका लगाया जाता है, हाँ टीका लगाया जाता है भाई। ठीक है, देखिए, पिता का रक्त समूह ए बी है, माता का रक्त समूह बी है, तो ध्यान रखना कि यदि माता पिता में किसी में भी यदि ए बी आ जाता है तो बच्चे में क्या नहीं आएगा, ओ। यदि माता पिता में ओ आ जाता है तो बच्चे में क्या नहीं आएगा, ए बी। और यदि माता पिता में, ठीक है, ए बी और ओ दोनों ही आ जाते हैं तो बच्चों में दोनों ही नहीं आएंगे ये, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि एक आ गया पिता में ए बी तो बच्चे में कौन नहीं आएगा, ओ नहीं आएगा, ठीक है। तो बाकी वाले रक्त समूह के बच्चे पैदा हो सकते हैं, ठीक है। ए बी का भी हो सकता है, बी का भी हो सकता है, ए का भी हो सकता है, लेकिन ओ ब्लड ग्रुप का यहाँ पर बच्चा पैदा नहीं होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है हमारा वो यहाँ पर दे रखा है, यदि पिता का रक्त समूह ए बी हो, माता का रक्त समूह क्या हो, ओ हो, तो कौन से रक्त समूह के बच्चे पैदा होंगे, ठीक है। कौन से रक्त समूह के बच्चे जो हैं वो पैदा होंगे, ठीक है। कौन से रक्त समूह के बच्चे पैदा होंगे ये हमें बताना है, ठीक है। तो हमने कहा कि माता पिता में ए बी और ओ है तो ये दोनों ही नहीं होगा, तो बच कौन सा गया, ए और बी, ठीक है। इसके बच्चे पैदा हो सकते हैं, इसलिए राइट आंसर क्या हो जाएगा, द इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। वेरी गुड, सभी का राइट आंसर था, ठीक है। वीरू ने सबसे पहले दिया था, फिर लोकेश ने, फिर पूरन ने, ठीक है, रवीना ने, सभी का आंसर सही आया था, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, क्वेश्चन यहां पर दिया गया है।